हेलो बच्चों, welcome to JEE T point. JEE T point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग vertical circular motion के बारे में जाएंगे और vertical circular motion ये नहीं कि सर्कल पढ़ने लगे हम लोग। Vertical circular motion in work energy, work energy में theorem में कि देखेंगे vertical circular motion कि वहाँ पर उसके energy वाइज में क्या क्या हो रहा है, काइनेटिक कैसे पोटेंशियल में बदल रहा है, पोटेंशियल कैसे चेंज हो रहा है, टेंशन कैसे उसके चलते बदल रहा है और इसका स्पीड कैसे हो रहा है, क्या उसका टेंशन हमेशा जब भी कोई अगर रिंग है, मतलब सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि vertical circular motion होगा कैसे, कि कोई मान लीजिए कि स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग को ऐसा अगर आप गोल गोल घुमा रहे हैं तो उस तरह का होगा। तो उस तरह के लिए उस तरह के मोशन को हम लोग vertical circular motion बोलेंगे। तो आइए समझते हैं। ठीक है, तो देखिए बच्चों, vertical circular motion की बात कर रहे थे तो एक अरेंज कर रहा था एक किस तरह का केबल कि vertical circular motion क्या है कि if you means ऐसा कि जैसे इस तरह का कोई केबल है और इस तरह का जब हम करते जा रहे, अगर धीरे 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 मैं करूं, आप यहाँ से अगर देख सकते हो, तो इसमें क्या होगा कि एक तो मैं इस तरह का जब कर रहा हूँ कुछ, तो अभी ये लूपिंग द लूप हो रहा होगा, ऐसा एक लूप बन रहा होगा। और मतलब मिनिमम स्पीड कितना होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए कि अगर ये इस तरह का है, इसको थोड़ा मैं ऐसा रख लूँ, इस तरह का कोई चीज़ है, यहाँ पर कोई बॉब टाइप का कोई चीज़ अगर होगा ऐसा, ए, और ये टाइट रहे, तो अगर हम यहाँ पर मिनिमम वेलोसिटी कितना दें कि ये पूरा ऐसा गोल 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 घूमने लगे, तो मिनिमम वेलोसिटी आप देखते होंगे कि इस पर कितना आप करें कि कोई चीज़ अगर आपने इसको सपोज कुछ वेलोसिटी दिया तो उसके चलते पूरा ये ऐसा गोल गोल लूपिंग द लूप होने लगा। दूसरा कि आप इसको इतना वेलोसिटी दे रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि इसको अगर हम यहाँ पर ऐसे करके यहाँ से छोड़ दिए तो ये तो थोड़ा अभी उस तरह का नहीं है कि यहाँ पर हैवी बॉब अगर रहता तो यहाँ पर एक ऐसे जाते रहता, कुछ इस तरह से ऑसिलेट करते रहता ये चीज़ इस तरह का, या फिर इसको कितना करें कि पूरा घूमते रहे। तो इसमें देखिए इस तरह के कम चीज़ों में दो बातें होगा। एक तो मतलब क्या होगा कि कहीं पर जब हम इस पोजीशन में है वर्टिकल सर्कुलर के, ब-, vertical circular motion के, कि जैसे मान लीजिए कि ये ऐसा और यहाँ पर इसको डिस्टर्ब अगर कर दें, या मान लीजिए कि अगर यहाँ से ऐसे छोड़ दें तो अभी क्या होगा, ऐसे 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 ऐसे, इसको फॉलो करिएगा, मतलब हर बार से वो हल्का फुल्का कम होते जाएगा और जब जहाँ से रिटर्न होगा हो रहा होगा तो वहाँ का वेलोसिटी जीरो होगा, फाइनल वेलोसिटी जहाँ से छोड़े हैं वहाँ का, और धीरे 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 कम हो रहा होगा। या मान लीजिए कि आप यहाँ से भी अगर आप छोड़ देते हैं ऐसे और फिर उसके बाद कुछ इसमें ऑसिलेशन इस तरह का हो रहा होगा, तो हमें ये देखना है, एक तो ये बात हुआ कि वेलोसिटी उसका कीप चेंज होते जा रहा होगा। अच्छा, इसमें टेंशन का क्या हालचाल होगा? टेंशन भी कीप वेरी करते रह रहा होगा। वो कैसे? क्योंकि जो एंगल है ना उसके चलते जो फोर्स लग रहा होगा, ये चीज़ मान लीजिए कि एम जी है और इसी के अलॉन्ग मैं ऐसा कर दूं एम जी कॉस थीटा, ये तो आप जानते होंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि टी माई, मतलब अगर इसका इक्वेशन अगर लिखें इसमें कि T minus M G cos theta equal to M V square over जितना भी उसका लेंथ होगा एल। तो अब देख लीजिए कि थीटा का वैल्यू जैसे जैसे बदल लेगा तो टी का वैल्यू, टेंशन का भी वैल्यू वैसे वैसे बदलेगा। तो इसमें दो बातें होगा, हम work energy theorem अप्लाई करने वाले हैं इस, इस पार्ट में कि work energy theorem के लिए क्या होता था। इसी को जरा चला लिया जाए। हाँ, तो, तो उसमें work energy theorem के चलते हम देखेंगे कि उसमें क्या होगा, अ, कैसे वो बदल रहा होगा, इसका स्पीड कैसे बदल रहा होगा। देखिए एक चीज़ तो इसमें क्या होगा कि T equal to T minus M G equal, T minus M G cos theta equal to M V square by L. एक तो ये जो आपने डायनेमिक Circular Motion से सीखा था वो काम करेंगे। दूसरा हम work energy theorem लगा कर देखेंगे कि भाई जब हम किसी स्पीड से, अ, क्या किसी में हम, अ, एंगल से उसको जब हम छोड़ रहे हैं तो उसके बाद ये उसका वेलोसिटी का कैसे या क्या इक्वेशन होगा, energy वाइज उसका इस, अ, हाइट अगर चेंज हो रहा होगा तो स्पीड कैसे चेंज हो रहा होगा, इनिशियल वेलोसिटी अगर इतना दे रहे हैं तो क्या क्या हो रहा होगा। तो ये सब बातें हम इसके अंदर समझेंगे। तो यहाँ पर T minus M G cos theta equal to M V square by L, एक तो ये आपको रहने वाला है। दूसरा कि अगर initially half M U square equal to कर रहे होंगे तो फाइनल उसके पास अगर मोशन में है, मतलब कि मान लीजिए कि यहाँ से इसको you speed दिया तो कहाँ तक ये जाएगा, कैसे वो रिवॉल्व करेगा, वो एक, वो एक तो वो चीज़ कि किसी पॉइंट एंगल थीटा पर मान लीजिए कि यहाँ पर हमने इसको you speed दिया और यहाँ पर इसका स्पीड we है, तो जब ये you speed जो जा रहा होगा तो कुछ इस समय के kinetic energy में हो रहा होगा और कुछ यहाँ से हाइट वो गेन कर रहा है, तो उसके चलते वहाँ से एम जी एच होगा, इस तरह की चीज़ें होगा। एक तो ये चीज़ है। दूसरा कि ये जो आप work energy theorem यहाँ पर हम ज़्यादातर यूज़ करने वाले हैं और कर रहेंगे, मतलब मैं ये सब आपको बता रहा हूँ कि मैं करने क्या क्या वाला हूँ, तो वो सब चीज़ों के बारे में आपको बता रहे हैं कि one by two M U square है equal to one by two M V square equal plus M G H, ऐसा हम देखते थे। तो दूसरी भाषा में बच्चों हम ऐसा ही कहते थे ना, V square equal to U square minus two G H. आप करके देखिएगा, ये वाला इधर आएगा तो थर्ड इक्वेशन के पास चल जाते थे और v equal to अगर इनिशियल स्पीड जीरो है तो ये वाला कि अगर तो under root two G H, मतलब अगर फ्री फॉल के लिए अगर जा रहे होंगे तो उस समय ऐसा होगा। तो हम मतलब कि या तो work energy theorem को अप्लाई करें या थर्ड इक्वेशन को करें, तो दोनों बात से सेम है। तो अभी हम आपको इक्वेशन इससे वेलोसिटी वाले का इससे खूब यूज़ कराएँगे और फिर उसके बाद work energy इक्वेशन से उसको बताएँगे। तो अभी क्या करता हूँ कि इन जनरल आपको कुछ बातें इसमें बताते हैं कि अगर ऐसा होगा तो क्या क्या हो, मतलब कि कर क्या क्या होगा। अगर यहाँ से इस तरह का है और जब हम यहाँ से किसी पार्टिकल को अगर छोड़ते हैं तो हम ये इसमें इंटरेस्टेड है कि भाई किसका स्पीड इन जनरल अगर you speed अगर यहाँ से दिया गया है तो यहाँ पर अगर v है तो हम इस v के बारे में जानना चाहते हैं कि अगर एंगल वहाँ से थीटा अगर बना रहा होगा तो उसका तो उसका अगर v velocity अगर उस मतलब कि अगर एंगल थीटा बना रहा होगा तो मतलब तो उसमें हमारा हाँ वेलोसिटी क्या होगा और एंगल जब थीटा बना रहा होगा तो सिंपल है। अगर यहाँ से मैं इसका इक्वेशन अगर लिखूँ इक्वे उसके करने के लिए तो one by two M U square ये होगा इक्वल टू अगर work energy theorem को अप्लाई करें तो हाफ एम वी स्क्वायर होगा, यही ना। और जब वो कर रहा होगा मतलब यहाँ से यहाँ तक अगर जा रहा होगा तो हाइट कितना गेन कर रहेगा, ये तो हमने पीछे के क्लासेस में देखा था कि इसका स्ट्रिंग का लेंथ एल है, तो ये वाला कितना हो जाता था बच्चों, एल कॉस थीटा। तो ये डिस्टेंस कितना हो जाता था, एल कॉमन लेने के बाद वन माइनस कॉस थीटा ऐसा। तो यहाँ पर क्या कर लेंगे कि M G L one minus cos theta इस तरह का। तो जो v का वैल्यू हमारा आएगा या one by two one by two, यहाँ से अगर हम v square equal to अगर लिखे तो क्या हो जाएगा, ये टू टू तो कैंसिल हो रहा होगा लेकिन साथ में यहाँ पर एक टू छोड़ते हुए जाएगा अगर दो को करेंगे तो, और मास को भी तो हटा सकते हैं ऐसा। तो you square minus कितना हो जाएगा, जी एल कॉस थीटा। अच्छा स्क्वायर रूट ले लिया है तो, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, U square minus two G L one minus cos theta ऐसा। तो ये हमारा हुआ v is v equal to under root U square minus G L cos theta. तो ये तो इन जनरल पॉइंट पर था। अभी ऐसा बीच में कहीं तो होगा कि जब मतलब मान लीजिए कि अगर ऑसिलेट कर रहा होगा, मान लीजिए कंप्लीटिंग लूपिंग द लूप नहीं हो रहा होगा या अदर Lower half of the circle में, मतलब लोअर हाफ द सर्कल क्यों बनाया, इस तरह का कुछ इसका मोशन होगा ना, वो फिगर ठीक से नहीं बना, लेकिन आप इमेजिन कर सकते हैं कि इस तरह का ही कुछ ऐसा बनेगा। तो इस तरह का ऐसा कुछ बनेगा तो उस केस में आ, मतलब कि अगर ये यहाँ पर लाकर किसी ने ऐसे यहाँ से छोड़ दिया, फिर वो ऑसिलेट हो रहा होगा, तो कहीं ना कहीं इसका स्पीड फाइनल वेलोसिटी जीरो होगा। तो उस पर मान लेते हैं कि उसका एंगल अगर अल्फा है, तो at theta is equal to alpha final velocity is zero. तो कैसा दिखाई देगा बच्चों, लुक लाइक है, यहाँ से जीरो कर देंगे तो u square minus two g L into one minus cos theta, यही होगा। तो वहाँ से जब हम या उसका अल्फा ऐसा करते हैं कि मतलब एंगल क्या आ रहा होगा, तो उसको अगर कैलकुलेट करें तो ये कितना हो जाएगा, यू स्क्वायर इक्वल टू, ये था u square minus two g L one minus cos alpha. ये समझ में आया कि अभी क्या था कि हमने यहाँ से in general work energy theorem को अप्लाई किया और उसके चलते हमने कहा कि इन जनरल वेलोसिटी क्या होगा। तो इन जनरल वेलोसिटी बच्चों v equal to u square minus two g L one minus cos theta, अगर इसमें ऑसिलेट कर रहा होगा। अब हम इंटरेस्टेड हैं कि कहाँ पर वेलोसिटी जीरो हुआ होगा, उसको पता करते हैं। तो वेलोसिटी कहाँ पर जीरो हुआ होगा, एट उस समय एंगल क्या रहा होगा उसका, जब वो एंगल बना रहा होगा तो क्या होगा, तो हम उसको फाइंड कर रहे हैं। तो यहाँ से जब इसका वैल्यू फाइनल वेलोसिटी जीरो करेंगे तो कॉस अल्फा का वैल्यू जब लिखेंगे तो u square two g L one minus u square minus two g L one minus cos alpha, तो इसको हाँ यही लिख रहा था ना, हाँ ठीक है। तो zero equal to u square, expression क्या था एक बार फिर से लिख लें, minus two g L cos alpha minus two g L one minus cos alpha. तो यहाँ से कितना हो जाएगा u square minus two g L minus plus two g L cos alpha, ऐसा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से कॉस अल्फा का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, ये उधर जाएंगे two g L minus u square upon इस टू जी एल, इस तरह का कुछ आएगा क्या ऐसा। तो अगर ऐसा हो रहा होगा, अगर अल्फा का वैल्यू मान लेते हैं कि अच्छा इसमें और कॉस अल्फा का वैल्यू एक कब, मतलब कि अगर इसी को जीरो मान लेते हैं, इस टर्म को जीरो मान लेते हैं, तो वहाँ से क्या करके मिलेगा कि यू स्क्वायर का value under two g L है, तो u equal to under root two g L होगा। तो खैर एक आपको ग्लिम्स दे रहा हूँ कि ऐसा हम वेलोसिटी ले लेंगे। तो खैर यहाँ पर अभी आपको ये समझना है कि यहाँ पर आपको ये समझना है कि जो कॉस अल्फा का एट ऐसा एंगल कि जहाँ से कॉस अल्फा का वहाँ वैल्यू है कि जहाँ पर उसका फाइनल वेलोसिटी जीरो होगा, वो वाला अल्फा होगा, तो उसका वैल्यू कितना होगा बच्चों, two G L minus U square upon two G L. तो इसको याद रखिएगा। तो इसमें दो बातें हैं, एक तो ये था कि मैंने आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ तब से कि अगर एक vertical circular motion में कोई अगर पार्टिकल घूम रहा है या कोई मतलब अगर स्ट्रिंग वगैरह है, अगर आप वहाँ से लेकर उसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिए या थोड़ा छोड़ दिए तो ऑसिलेट जब हो रहा होगा तो या मतलब कुछ हलचल देकर इसका कुछ इनिशियल स्पीड यू दे दिया तो अभी ये ऑसिलेट ही कर रहा होगा ना lower half of the vertical circle में, तो वो कहीं पर इसका वेलोसिटी जीरो हुआ होगा, तो कहीं पर जीरो हुआ, हुआ होगा तो अल्फा वो एंगल क्या होगा, तो उसी को मैंने अल्फा ले लिया है। तो उसको बताने के लिए ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, आप चाहें तो सिंपल उससे भी कर सकते थे कि आप T minus M G cos theta equal to M V square by L और work energy theorem को लगा लीजिए, उस पर भी करेंगे, लेकिन हम इसका भी एनालिटिकल ट्रीटमेंट दे रहे हैं कि उसको समझ रहे हैं कि वो क्या मतलब रहा होगा, क्या हुआ होगा, क्योंकि इसका फायदा आगे आपको मिलेगा, अभी इमीडिएटली तो नहीं मिलेगा, आगे मिलेगा। ठीक है, अब दूसरा हम इसका चेक करें कि भाई टेंशन कब जीरो हुआ होगा। ऐसा भी तो हो सकता है कि जो हम स्ट्रिंग को इसको घुमा रहे थे या इसको आपको दिखा रहे थे, इस तरह का कुछ चीज़ें चल रहा था ये वाला, तो जब इस तरह का अभी तो खूब सारा स्पीड में चल रहा है, मोशन में आ रहा है, लेकिन अभी देखिएगा जैसे ही हो रहा, देखो यहाँ पर जब ये स्लाइड गया तो कंप्लीट सर्कल होने के बाद क्या हुआ, बीच से ही वो स्लैक कर गया, तो बीच से जैसे ही स्लैक करेगा, अगर टाइट ये नहीं होगा स्ट्रिंग, तो क्या होगा इसके अंदर, इसका टेंशन जीरो हो जाएगा। तो हम ये पता कर रहे हैं कि टेंशन इसका जीरो हो रहा होगा, कहाँ पर हो रहा होगा। तो आइए एक चीज़ आप तो यहाँ से भी आप बोल सकते हैं इसको समझने के लिए कि मान लीजिए कि यहाँ से ये चल रहा होगा और कोई यहाँ पर ये फिक्स्ड है ऐसा, और ये बॉब है, तो बॉब अपने एम जी के चलते तो हमेशा ये टाइट रहेगा ये वाला, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके ठीक पहले या इसके ठीक पहले, मतलब कि यहाँ से आप 90 डिग्री इधर बोल दीजिए पाई बाई टू, या आप इधर बोल दीजिए pi by two minus pi by two, तो इन दोनों केसेस में से ठीक पहले जो स्ट्रिंग होगा हमेशा टाइट होगा, या यहाँ तक भी टाइट या टी इक्वल टू जीरो होने का चांसेस है, मतलब कि टेंशन को जीरो होना अगर है तो must be the upper half of the circle पर होगा, यहाँ पर कहीं होगा, क्योंकि अगर आप इसका इमेजिन करिए कि ये गोल गोल अगर घूम रहा होगा तो कहीं यहाँ पर ही आकर रुक रहा होगा इस तरह का, तो यहाँ पर रुकने के बाद फिर क्या होगा तो उसकी कहानी हम देखेंगे। तो हम अभी इंटरेस्टेड हैं कि उसका टेंशन इन जनरल कहाँ पर आएगा और उसका टेंशन कहाँ पर होगा और हम्म, आ, उस मतलब कि टेंशन उसके lower half, upper lower half पर अगर जीरो हो रहा होगा तो वो, वो किस एंगल पर होगा, हम उसको देखना चाह रहे हैं। ठीक है, तो इन जनरल अगर हम टी की अगर आ, कहीं से लिखें, मतलब मान लीजिए यहीं का अगर हम लिख लेते हैं और ये वर्टिकल से एंगल अगर थीटा बना रहा होगा तो इसका कितना हो जाएगा बच्चों, इक्वेशन। अच्छा दूसरा फिगर ले लिया जाए। अच्छा रुको, शेप तो है ही है ना, तो शेप को अभी यूज़ किया जाए। इस तरह का विजिबल है और ये ऐसा है, ऐसा। तो मान लीजिए कि यहाँ पर कहीं वर्टिकल से एंगल थीटा बना रहा होगा, स्ट्रिंग का लेंथ अगर एल है, एल है, एल है, ऐसा थोड़ा सा ऊपर बन गया, लेकिन आपको समझ में तो आ रहा होगा, ठीक। तो ये अगर थीटा है तो ये भी आपका थीटा होगा, तो ये वाला वैल्यू कितना हो जाएगा, एल कॉस अल्फा ऐसा, या एल कॉस थीटा मान लेते हैं इसको, ठीक है। तो इसका जब हम इक्वेशन अगर लिखते हैं कि मान लेते हैं कि टेंशन का इन जनरल वैल्यू क्या होगा, या आप यहाँ से भी अगर इसको थीटा भी अगर बोलते होंगे तो एम जी ऐसा, तो एम जी कॉस थीटा ऐसा होगा। और यहाँ से अगर सपोज, अच्छा इसी पे ही स्टिक रहते हैं, वो अपने आप थीटा का वैल्यू अगर ज़्यादा होगा कम होगा तो अपने आप, मतलब मैंने आपको क्या ब-, अभी बताया कि lower half of the circle में इसका टेंशन जीरो नहीं होगा, जब भी होगा तो इसके अपर वाले में, अपवर्ड हाफ मतलब कि जो आधा सर्कल का है उसके ऊपर वाले पार्ट में हिस्सा में वहाँ पर जीरो होगा, कहीं यहाँ पर जीरो होगा। तो यहाँ पर you speed अगर, अगर होगा तो अभी जो हमने इक्वेशन आपको बताया था यू एस इक्वल टू या वी स्क्वायर इक्वल टू, जो अभी पीछे वाले एक्सप्रेशन में आपको बताया था ना कि इसका कहीं पर वेलोसिटी अगर जीरो होगा तो वेलोसिटी का इन जनरल क्या होता था, U square minus two G L one minus cos theta, यही बताया था। इसके लिए अगर टेंशन के लिए लिखते हैं तो T minus M G cos theta equal to M V square by L, इस तरह का होगा, ठीक। तो अगर हम इसका वैल्यू पुट करें टी इक्वल टू अगर इसको लिखें तो M G cos theta plus M by L, और वी स्क्वायर का वैल्यू जब यहाँ से लिखेंगे तो U square minus two G L one minus cos theta, इस तरह का होगा क्या? बिल्कुल होगा। और थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लिया जाए तो देखेंगे तो आप M S M U square by L minus two G L और minus minus plus two G L cos theta, तो यहाँ पर एम जी कॉस थीटा पहले से है, तो इसको जब आप लिखेंगे टेंशन के लिए जो एक्सप्रेशन, तो कितना जाएगा बच्चों, M U square by L और उसके मल्टीप्लाई होगा वहाँ से, तो एल एल कैंसिल होने के बाद माइनस टू एम जी हो जाएगा, और उसके पहले ये कॉस थीटा वाला टर्म लिख देता हूँ, और three M G cos theta minus two M G, इस तरह का होगा क्या? तो ये इसको टेंशन का आपका इन जनरल आ गया। तो हम दो चीज़ों के साथ इसमें स्टिक करके रखेंगे अपने आप को। एक तो ये था v equal to equal to U square minus two G L cos theta, और उसके लिए देखिए कि जब वेलोसिटी जब जीरो होता था तो उसका एक्सप्रेशन हमने पिछले वाले स्लाइड्स में देखा था कि वेलोसिटी जीरो कहाँ पर होता था, इक्वल टू नहीं लिखा था क्या, हम्म, जब वेलोसिटी जीरो होता था तो एंगल उस समय का था कॉस अल्फा। अभी मैं आपको सब एक जगह समराइज कर दूंगा तो उसमें आपको ऐसा याद रखने के लिए और करने के लिए कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। इसी चीज़ को फिर से लिख दिया कि कॉस अल्फा जब ये था कि वेलोसिटी उस मतलब लोअर हाफ में कहीं जीरो हुआ होगा, lower half of the circle में अगर स्पीड अगर जीरो हुआ होगा तो ऐसा हुआ होगा। दूसरा कि इसके बारे में बात कर रहे थे कि टेंशन कहाँ पर जीरो होगा, अगर ऐसा लूपिंग द लूप अगर हो रहा होगा तो, तो टेंशन का वैल्यू अगर जीरो अगर करते हैं तो उस समय उसको अगर अल्फा दिया था, क्योंकि वो angle lower half of the circle में कहीं पर था अल्फा, उसको मैंने एक थीटा को अल्फा से भेज दिया था। और यहाँ पर देख रहे हैं कि, अ, upper half of the circle में वो टे-, कहीं स्लैक करेगा तो उस समय का एंगल क्या होगा, तो उसको नेमली बोल देते हैं थीटा इक्वल टू फाई, क्योंकि अलग दिखाने के लिए। तो टेंशन अगर जीरो रहा होगा तो यहाँ से कितना हो जाएगा, M U square over L plus three M G cos phi और माइनस टू एम जी, यही होगा अगर टेंशन जीरो होगा तो। अब हम कॉस फाई जरा निकालें तो कितना आ जाएगा बच्चों, कॉस फाई का वैल्यू ये टू एम जी इधर जाएगा है ना, तो प्लस टू एम जी हो जाएगा। और यहाँ से अच्छा एम एम अपने घर चले गए होंगे इसमें जीरो की तरफ, तो यहाँ से एल को फिर से देखिए कि टू जी एल उधर आकर ऐसा होगा, और दूसरा माइनस यू स्क्वायर और यहाँ से थ्री एक एल इधर भी मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि एल जो ये जो जीरो की तरफ भेज रहे थे तो एक एल एक एल यहाँ पर छोड़कर जाएगा, माइनस थ्री जी एल। तो ये दो आज का आपको मतलब होता है ना कुछ टेक अवे आज के क्लास का, तो ये जो मतलब कि जो ऑरेंज कलर का दिख रहा है, ऑरेंज कलर का जो मार्क है, तो ये आज आपके लिए टेक अवे है, मतलब इसको आपको इसी के आसपास घूमना है और ये मतलब आप, अ, आज का निचोड़ है आज के क्लास का। तो बेसिकली क्या हुआ कि वेलोसिटी का इन जनरल पॉइंट आप, अ, आपने मतलब दो चीज़ देखा था कि अगर कोई ऑसिलेट कर रहा होगा, मतलब कि कुछ ऐसा पुल करके अगर छोड़ दिए हों, तो उस समय का वेलोसिटी का एक्सप्रेशन क्या होगा इन जनरल, यही होगा इन जनरल, और ये कहीं के लिए भी होगा। मतलब कि यहाँ पर क्या है कि हमने इसको दिया कुछ इतना वेलोसिटी दिया, लेकिन वेलोसिटी सफिशियंट नहीं है, ये ऑसिलेट कर रहा हो lower half of the circle में, या ऊपर की तरफ भी जा रहा होगा तब भी हम बता सकते हैं, उसमें कोई ऐसा नहीं है।
तो v equal to U square minus two G L cos theta और टेंशन का जो जनरल एक्सप्रेशन था ये, तो उसको अगर हमने देखा कि टेंशन कहाँ पर जीरो होगा तो बता रहा है कि उसके लिए एंगल, एंगल अलग था two G L minus U square three G L, और मैंने आपको उसको कन्विंस ऐसा कराया कि वो लोअर हाफ ऑफ द में क्यों होगा, क्योंकि उसमें देखिए कि अगर लोअर हाफ ऑफ द सर्कल में होगा तो टेंशन तो हमेशा एम जी नीचे की तरफ होगा, तो स्ट्रिंग हमेशा टाउट रहेगा, तो स्लैक कभी नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही अगर वो अपर हाफ में अगर जाएगा तो क्या होगा, तो वहाँ पर ज़्यादा चांसेस है अगर सफिशिएंट वेलोसिटी नहीं है। मैं बार बार कर रहा हूँ, देखो अगर अब खूब सारा वेलोसिटी दे दीजिए, मतलब कोई स्ट्रिंग ऐसे है चुपचाप, अगर आप इमेजिन करिए और उसको आप टक सर्कल लगाइए तो क्या होगा, वर्टिकल सर्कल में गोल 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 घूमने लगेगा, यही होगा ना। और दूसरा कि आपने इनसफिशिएंट दिया तो मतलब रेज किया और मैं भी स्लैक मतलब वहाँ से ही लोअर हाफ में है तो ऐसा ऑसिलेट करेगा। तो उस समय जब वेलोसिटी जीरो क्या हो रहा था तो उसका आपको बताया था cos alpha equal to two G L minus U square upon two two G L, उस वाले के लिए जब वेलोसिटी जीरो होगा। अभी क्या होगा कि इनसफिशिएंट दिए तो क्रॉस तो कर गया, ये यहाँ से क्रॉस कर गया। अभी वो सब सारा बताऊंगा आपको कि कब क्रॉस करेगा कब नहीं करेगा। तो उसमें अगर क्रॉस कर गया तो वो ज़्यादा चांसेस है, मतलब कि यहाँ से अगर ओरिजिन है यहाँ पर तो फर्स्ट सर्कल मतलब वन, एक क्वार्टर यहाँ से कंप्लीट किया होगा, जब सेकेंड क्वार्टर में जब वो जा रहा होगा तो यहाँ पर ज़्यादा चांसेस है उसको स्लैक करने के लिए, ठीक है। तो उस समय अगर स्लैक करेगा तो टेंशन क्या जीरो होगा, और टेंशन जीरो होगा तो हमारा उस समय का एंगल कितना होगा, two G L minus U square three G L, ऐसा कुछ होगा, ठीक है बच्चों। तो मैं इस बात को एक अलग से समराइज कर देता हूँ कि आपको आसानी से च्यूइंग कर सकते हैं उसको। मान लीजिए कि एक सर्कल है इस तरह का, यहाँ पे बनाते हैं कि स्पेस थोड़ा वहाँ से ज़्यादा हो, ये विजिबल है, अच्छा चलो उधर बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। सेंटर बिल्कुल ऐसा है, मुझे देखना पड़ता है स्क्रीन में कि यहाँ पे तो सिमेट्री है तो पता नहीं चलता, लेकिन वहाँ पर ओवरव्यू मिलता है, जैसे आपको ओवरव्यू मिल रहा होगा स्क्रीन के लिए, ठीक है। तो एक तो इसका यहाँ पर होगा, और मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ से जब आपने इसको कुछ ऐसे छोड़ा, ठीक, अगर यहाँ से सपोज you speed दिए थे तो यहाँ पर इसका we velocity होगा, ठीक, और एंगल उस समय थीटा बना रहा था। तो v के लिए आपको बताया था under root U square minus two G L one minus cos theta, ठीक है। If velocity is zero then उस समय का थीटा इक्वल टू अल्फा। अब देखो जहां से उसको छोड़ा हो तो we velocity है तो कभी तो होगा नहीं, या हो भी सकता है कि उसी एंगल पर हो तो थीटा इक्वल टू अल्फा, या मतलब यहाँ से किए हो या कहीं और से किए हो तो then theta equal to alpha. तो उस समय आपका कॉस अल्फा का वैल्यू क्या होगा बच्चों, उसके अंदर आपको क्या बताया गया था, U square minus two G L upon G L, ऐसा टू जी एल ऐसा था, यही ना कि थीटा इक्वल टू अल्फा होगा तो ये कैसा हो जाएगा। दूसरा कि टेंशन का इन जनरल आपको एक्सप्रेशन क्या बताया था अभी कि एम जी कॉस थीटा, इसका थोड़ा लंबा एक्सप्रेशन था तो बता देता हूँ इधर से कि टेंशन इज, क्योंकि यहीं पर आप ऐसा समझ सकते हैं कि एम जी नीचे की तरफ था और यहाँ से ये वाला component is M G cos theta था और टेंशन कुछ ऐसा था, तो T minus M G cos theta equal to M V square by L, तो फिर वो लिखने जैसा हो जाएगा M G cos theta plus M U square by L. अब जब इसको इमेजिन करिए कि मैं वी का वैल्यू इसमें पुट कर रहा हूँ तो टी का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, कितना आया था three M G cos theta expression ये आया था three M G cos theta minus two M G plus M V square by L, three M G cos theta, या तो ऐसे लिख लीजिए M U square by L, इसका वैल्यू पुट किया जा रहा है इसमें, वहाँ से आ रहा है three M G cos theta minus two M G ऐसा। तो कहीं पर अब टेंशन का होने का स्लैक करने का चांसेस कहाँ पर होगा बच्चों, ये ऐसा इस हाफ पे कहीं पर होगा। तो उस समय का जो एंगल होगा when T equal to zero, तो उस समय उसको five theta equal to five बोला जा रहा है। तो उस समय जब आप कॉस फाइव का वैल्यू लेकर आएंगे equal to is U square minus two G L upon three G L, या उसका उल्टा कर लिख दिया गया two G L minus U square होना चाहिए था, ठीक है, वो लगता है लिखने में गड़बड़ी हो गया है, बार बार वो आ रहा है, या देख लेता हूँ कि वहाँ से आया गया था। हाँ, two G L minus U square upon this, two G L minus U square ऐसा आया था। तो उसके लिए जब हम करेंगे तो यहाँ से टू जी एल, क्योंकि एक जैसा लिख रहा हूँ कि आपको याद रखने में आसानी हो, तो उस समय जो कॉस फाई का वैल्यू होगा यहीं पर लिख दिया जाए, कॉस फाई का जो वैल्यू है two G L minus U square over three G L ऐसा। तो जब टेंशन जीरो होगा तो यहाँ पर ऐसा होगा, जब वेलोसिटी जीरो होगा तब यहाँ पर ऐसा होगा। ठीक है बच्चों, तो ये बात समझ में आया।
Two G L minus U square upon three G L. ठीक है, तो आप चाहो तो इसको लिख सकते हो, ये वाला इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका, मतलब पूरे डिस्कशन का निचोड़ इसी में है। ठीक है, तो अब आ जाइए, अब आ जाइए आज के नेक्स्ट उसमें लेक्चर में चलें कि और आगे की, की तरफ होगा तो क्या होगा। तो जो मैं आपको बोल रहा था कि डिफरेंट डिफरेंट अगर वेलोसिटी अगर देते हैं तब क्या होता है, तो अब उसके लिए देखते हैं। तो ये तो आप याद रखिएगा। अभी क्या है, अच्छा मैं ये बता रहा था आपको कि पिछले उसमें कि जैसे कि अब हम इसका इनिशियल वेलोसिटी यहाँ से कितना दें, तो एक ये था कि जब मान लीजिए कि यू का वैल्यू अगर आप under root two G L देते हैं, मतलब क्योंकि अगर इसका वैल्यू अगर जीरो होगा तो इमेजिन करके सोचिए कितना आएगा, under root two G L. मतलब एकदम से मेरे मन में ख्याल क्यों आया कि under root two G L होगा। बेसिकली हम लोग इस पे बात करने वाले हैं कि जब u का वैल्यू केस तीन, तीन केसेस होंगे, case one, case two, case three. तो इसमें u का value under root two G L है तब क्या होगा, u का वैल्यू अगर under root four G L है तब क्या होगा, और u का वैल्यू अगर under root five G L है तो क्या होगा। तो सबसे पहले इन सब से हम अपना सो समझते हैं कि u और t जीरो हुआ होगा क्या, या मतलब पहुंच गया होगा, क्या हुआ होगा। तो अगर पहले वाले में अगर देखें, मतलब कॉस अल्फा, जब वेलोसिटी ये u अगर जीरो, v फाइनल वेलोसिटी जीरो कहाँ हुआ होगा, मतलब कि u equal to under root two G L अगर दे रहे हैं तो मतलब कि लोअर हाफ द सर्कल पे है या जस्ट मतलब कि lower half of the circle में है, तो क्या वो सर्कल बनाते समय ही हो रहा है, मतलब इस तरह का मैं ऐसा कुछ कह रहा हूँ, ऐसा अगर है तो ये कहाँ पर है जीरो हो रहा है, अगर इसको दे रहे हैं अगर under root two G L, under root two G L अगर स्पीड दे रहे हैं तो ये कहाँ पर जीरो हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है, कहाँ पर हो रहा है। तो कॉस अल्फा का वैल्यू यू स्क्वायर का वैल्यू तो टू जी एल तो यहाँ पर था ही था, और यहाँ से आपको याद होगा यहाँ से यू स्क्वायर की वैल्यू इसकी बात कर रहा हूँ, cos alpha two G L minus U square upon two G L. तो आप यहाँ से देखेंगे कि ये भी टू जी एल हो गया, इसका स्क्वायर होगा तो, और यहाँ से टू जी एल था तो इसका वैल्यू कितना आ गया शून्य, तो अल्फा का वैल्यू समय कितना हुआ पाई बाई टू। तो अगर इस केस में अभी ये बता रहे थे कि अगर यहाँ पर एक एक करके केसेस को आपको डिस्कस करके बता रहे हैं कि जब यहाँ पर इसको कर रहे हैं इसमें और u का value under root two G L दे रहे हैं ऐसा, तो कहाँ पर जीरो होगा, तो कुछ है यहाँ पर आकर जीरो होगा, मतलब कि जो उस समय का फाइनल वेलोसिटी अगर जीरो होगा तो उस समय कितना आएगा, आ, उस समय का एंगल कितना होगा पाई बाई टू। मैं इसी चीज़ को बच्चों रिवर्स करके भी बताऊंगा। अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि आ, एंगल से मतलब इसको वो मतलब कि या तो कह लीजिए कि work energy theorem से यूज़ करके आपको एंगल बता रहे हैं वहाँ से। अभी फिर क्या हुआ कि मैं इतना वेलोसिटी दूंगा तो work energy theorem लगाकर फिर आपको दिखाऊंगा कि पाई बाई टू तक ये पहुँचेगा। तो दोनों अलग अलग ट्रीटमेंट देंगे। तो अभी इस केस में अल्फा का वैल्यू हमारा पाई बाई टू अगर होगा, अगर यू का वैल्यू अगर एक केस अगर आपने देखा कि under root two G L अगर होगा तो उस समय एंगल उसका कितना बन रहा होगा, पाई बाई टू इससे, ठीक है। तो पाई बाई टू पर जस्ट वो रेज करेगा और उसके बाद वहाँ से रुक जाएगा और फिर क्या होगा, फिर नीचे की तरफ ऐसे आएगा, या रेजिस्टेंस होगा तो फिर ऐसे थोड़ा कम, ऐसे इस तरह से ऑसिलेट करते रहेगा और फिर दूसरी बार कब जीरो होगा, तो Advance वाले लोग इस पर हमारा और काम कर सकते हैं। तो जब क्वेश्चन आने दीजिए उस पर हम लोग और ट्राई करेंगे। तो कॉस अल्फा का वैल्यू जो निकल कर आया अल्फा जीरो और अल्फा का वैल्यू 90 डिग्री, अगर आप under root two G L velocity देंगे तो कुछ है ऐसा होगा, ठीक है। अच्छा, टेंशन भी पता कर लिया जाए तो टेंशन भी उस समय जीरो होगा, ये केवल वेलोसिटी जीरो नहीं हो रहा है, उस समय टेंशन भी जीरो हो रहा है। तो मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस के लिए Advance के लिए अच्छा है कि अगर उसमें पूछ दे कि अगर इस तरह का है पैसेज वगैरह कुछ आपको खूब सारा भर के बना दे और वहाँ पर वेलोसिटी आपको कौन सा क्या वेलोसिटी होगा, एंगल अल्फा से कैसे डिपेंड करेगा, तो ऐसे डिपेंड करेगा। तो उस समय अगर आप देख रहे हैं कि जब u equal to under root two G L है तो मैक्सिमम कहाँ तक रेज करेगा, जब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आपका पाई बाई टू होगा, या मतलब यूँ कहें कि वर्टिकल से लोअर पोजीशन से जो उसका बना रहा होगा वो पाई बाई टू एंगल बना रहा होगा, तो वेलोसिटी जीरो होगा और उस केस पे टेंशन भी जीरो होगा। क्यों मैंने एकदम कौन बताया ऐसा, क्योंकि टेंशन का एक्सप्रेशन आपने क्या लिखा था, यही निकाला था ना कि वेलोसिटी वाले के लिए एक कॉस फाई, इसके लिए अब देखा तो यहाँ भी two G L minus U square है, तो you square का वैल्यू टू जी एल होगा तो ये भी जीरो होगा। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं ना कि ये चीज़ पीछे की तरफ आ गया क्या, केसेस, हाँ यहाँ पर तो जब t equal to zero है तो आप साइड में इसके लिए जैसे कि कह सकते हैं कि t equal to zero क्यों हुआ कि जो कॉस फाई का वैल्यू था वो आ, मतलब कि कॉस अल्फा तो इस u के लिए था, और दूसरा जो कॉस फाई का वैल्यू क्या था बच्चों, जब टेंशन के लिए होता था तो यू स्क्वायर या sorry minus two G L U square over three G L ऐसा था तब, ठीक है। तो इस केस के लिए मैं अगले बार से इसको अलग बना रहा हूँ, तो आपको दिक्कत हो रहा होगा कॉम्प्रहेंड करने में, वहाँ पर स्पेस था तो मैंने सोचा कि पहला केस यहाँ पर बता दूँ कि अगर केस वन में u equal to under root two G L है तो उस समय कितना इनिशियल स्पीड यहाँ से देंगे तो कितना रेज करेगा, पाई बाई टू। और वहाँ पर एक चीज़ आपने नोटिस किया या इसमें देखा, जो एक्सप्रेशन दो हमने लेकर आए थे कि जब वेलोसिटी कब जीरो होगा और टेंशन कब जीरो होगा। जब वेलोसिटी जीरो होगा तो उस समय अल्फा का वैल्यू पाई बाई टू होगा, और जब टेंशन भी जीरो होगा तो उस समय भी पाई बाई टू होगा। कब कब अगर आप केस वन अगर under root two G L दे रहे हैं तो ज़्यादा स्पीड करेंगे, मान लीजिए कि इसको under root four G L करेंगे तब कहाँ पर होगा, आइए उसको पता करते हैं।
Case two when u का value under root four G L है और ये हमारा कुछ स्ट्रिंग है ऐसा, और इसको कुछ ऐसा कर रहे हैं कि u का value under root four G L अगर दे रहे हैं तो under root four G L दे रहे हैं तो देखिए ये कुछ कहाँ पर जीरो होगा पता करते हैं। तो और साथ ही साथ वो बार बार लिखते रखते हूँ कि कॉस अल्फा का वैल्यू, ये बार बार लिखने के पीछे यही मकसद है बच्चों कि आपके दिमाग में जाकर एम्बेडेड हो जाए, एकदम से जाके फिट हो जाए, कि आपको आ, मतलब कि याद रखने के लिए अलग से रटना ना पड़े। देखिए होता क्या है कि कोई चीज़ आपके सामने से बार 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 गुजरता है तभी जब आपके आपके दिमाग में बैठता होगा। अभी आप सोच रहे होंगे सर क्या पढ़ा दिया, अजीब सा मतलब मन हो गया। तो क्या होगा कि धीरे धीरे जैसे जैसे समझ में आते जाएगा और क्वेश्चन आप करोगे तब आपको मजा आएगा। तो cos alpha is equal to two G L minus U square over two G L था, और cos phi is equal to two G L minus U square over three G L था, ऐसा। तो आइए पता करते हैं कि अगर u का वैल्यू अगर फोर जी एल है इनिशियल स्पीड का तो कहाँ तक जाएगा इसमें। जैसे पिछले वाले में under root two G L दिया था तो पता चला कि ये यहीं पर आकर फुस हो गया था, तो दूसरे वाले में कहाँ पर जाएगा, तो ये यहाँ पर जाएगा, कहाँ जाएगा, तो वहाँ से वो बताएगा ना कि आपका अगर वेलोसिटी कहाँ पर जीरो हुआ होगा। तो कॉस अल्फा का कॉस कॉस अल्फा का value U S two G L तो है ही है, माइनस यू स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, फोर जी एल, तो लिख लीजिए फोर जी एल और अपॉन टू जी एल, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा minus two G L upon two G L, two G L two G L से कैंसिल हो जाएगा तो माइनस वन, तो इसका वैल्यू कॉस अल्फा का वैल्यू है और अल्फा का वैल्यू कितना आ जाएगा पाई, ऐसा। तो इसका मतलब जो बॉब है यहाँ से था ठीक यहाँ पर आकर पहुँच जाएगा, ठीक है। अच्छा, टेंशन के बारे में देखें कि टेंशन क्या वहीं पे जीरो हो रहा है या क्या हो रहा है कि कहीं और जीरो हो रहा है। तो टेंशन वाले के लिए क्या था बच्चों, कॉस फाई, उसका अगर देखते हैं तो two G L minus U square का वैल्यू है four G L upon three G L, तो जब यहाँ से मिला तो टू माइनस थ्री तो माइनस टू बाई थ्री यही आएगा ना, जी एल जी एल होने के कैंसिल होने के बाद। तो यहाँ से कॉस फाई का वैल्यू अगर देखेंगे तो माइनस वन तो है नहीं, तो उससे कम आ रहा होगा माइनस टू बाई थ्री, मतलब फाई का जो वैल्यू निकालेंगे वन एट्टी डिग्री से कम ऑब्वियसली होगा क्योंकि ये वैल्यू कम है, तो माइनस टू बाई थ्री। तो आप कुछ करके देखेंगे तो इसका value almost one thirty one degree के आसपास मिलेगा। तो इसका मतलब कि टेंशन कहीं और ही जीरो, पहले ही जीरो हो गया है। जब पाई पर इसमें अभी ये वहाँ पर इसका वेलोसिटी तो जीरो हुआ, टेंशन में स्लैकिंग पहले से आ गया है, लेकिन अपने और इनर्शिया के चलते था तब यहाँ तक ये पहुँच गया।
मतलब कि टेंशन हो गया, अब टेंशन नहीं लग रहा, अब इस टाइट नहीं है, लेकिन अपने इनर्शिया से क्या है, इनर्शिया में ही जानते हैं कि अगर बॉडी मोशन में है तो मोशन में ही रहेगा, तो कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा होगा, तो एम जी को निगेट करते करते उसको यहाँ तक वो ले आ जाएगा, तो वेलोसिटी तब जीरो होगा। जैसे आप देखते हैं ना कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को अगर हम फेंकते हैं तो ऊपर की तरफ जाते रहता है, जाते रहता है और धीरे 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 उसका वेलोसिटी डिक्रीज होते रहता है। तो जैसे जैसे डिक्रीज होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं कि डीएक्सेलरेट कर रहा है। तो यहाँ पर भी वही होगा, हुआ होगा कि टेंशन तो देना बंद कर दिए, लेकिन अपना उसका कुछ वेलोसिटी होगा कि यहाँ तक आ जाएगा। फिर क्या होगा कि वहाँ पर वेलोसिटी बंद है और वो या तो यहाँ से अपना प्रोजेक्टाइल कवर करेगा तो अपने इनर्शिया में तो पीछे की तरफ फॉल डाउन करेगा और नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगली बार वो नहीं उठेगा, रेज करेगा, क्योंकि उसका वेलोसिटी ऑलरेडी कम हो गया और यहाँ पर जब वो आएगा तो कुछ वहाँ पर जाने के बाद पीछे की तरफ आएगा और फिर उधर से उधर आ जाएगा। तो हमने इस चीज़ में दो चीज़ें हमने देखा कि अगर under root four G L पर है तो वहाँ पर वेलोसिटी कहाँ पर जीरो होगा उसका, हाईएस्ट पॉइंट पर पाई डिग्री जब बना रहा होगा, 180 डिग्री, जब यहाँ से 180 डिग्री तो हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँच जाएगा। लेकिन इसी केस में एक चीज़ छुपा हुआ होगा कि टेंशन कहाँ पर जीरो होगा। तो अक्सर यहाँ पर बच्चों गलती होता है और उस गलती को आप यहाँ से पकड़ सकते हैं। तो हम्म, ए 131 डिग्री, जो अभी मैं कहा कि कहाँ गायब हो गया कि फाइव जब टेंशन कहाँ पर है, 131 डिग्री पर है, तो इसका मतलब कि कहीं टेंशन इधर ही कहीं जीरो हो चुका था, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आया होगा, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए बच्चों, ये काफ़ी आपको हेल्प करेगा। ये तो पहला वाला केस है, इसको तो नोट डाउन फटाफट कर ही लीजिए, दो केस फिर तीसरा केस बताता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए इसको, केस टू कि when u equal to under root four G L देंगे तो क्या होगा, तो ऐसा होगा। जिसमें दो चीज़ें हमने देखा था कि जब u का वैल्यू कब जीरो होगा तो हाईएस्ट पॉइंट पे मिला कॉस अल्फा का वैल्यू लगाकर, और उसके बाद इसको देख लीजिए कि जो कॉस फाई का वैल्यू होगा वो कब जीरो होगा, तो यहाँ पर जीरो होगा, मतलब टेंशन कब जीरो होगा तो वहाँ पर हाईएस्ट पॉइंट पे नहीं, ये पहले ही जीरो हो जा रहा है, ठीक है। अब आ जाते हैं केस थ्री पे चलते हैं। केस थ्री में क्या है बच्चों कि u equal to under root अगर फाइव जी एल अगर देते हैं तो तब क्या होगा? तो आइए पता करते हैं कि वेलोसिटी कब जीरो होगा। तो यू वाले के लिए या कॉस जो अल्फा था वो कितना था, two G L minus U square upon two G L. तो जब यहाँ से इसका वैल्यू पुट करेंगे तो two G L minus five G L upon G L है, टू जी एल इधर से होगा तो माइनस थ्री बाई टू आ जाएगा। अब minus three by two cos alpha का वैल्यू तो कभी नहीं होगा ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें अगर under root five G L करेंगे तो कोई एंगल ऐसा होगा ही नहीं कि वो जीरो होगा। तो क्या होते रहेगा, लूपिंग द लूप, मतलब वेलोसिटी कभी जीरो नहीं होगा। इसी को बोलते हैं लूपिंग द लूप बच्चों, लूपिंग द लूप। जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अभी मैं रिवर्स आपको बता रहा हूँ कि यू से under root five G L है तो ऐसा इक्वेशन मतलब ऐसा हो रहा है। मैं इसका एक रिवर्स तरीका ही बताऊं, मतलब रिवर्स ही है, इसका सीधा सीधा तरीका ही बताऊंगा कि under root five G L या under root five R G कैसे आता है। तो उसमें क्या होता है कि सिंपल तरीके से इसको करते हैं, इतना जनरलाइज केसेस हम नहीं बनाते हैं, वो सिंपल वहाँ से आ जाता है। तो लूपिंग द लूप अगर हो रहा है तो यहाँ पर कि कॉस अल्फा का वैल्यू थ्री बाई टू कभी माइनस थ्री बाई टू कभी होगा नहीं, क्योंकि माइनस वन से छोटा तो कभी होता नहीं है ना साइन और कॉस, वो बेचारे संतुष्ट होते हैं, माइनस वन और वन के बीच में ही ऑसिलेट करते रहते हैं। तो कॉस अल्फा का value minus three by two है, तो इसका मतलब alpha won't be exist, so it means it will looping the loop all the time. ठीक है। अच्छा, आप टेंशन के बारे में देखें कि टेंशन का क्या हालचाल है, कि लूपिंग द लूप तो ठीक है हो रहा है, तो यानी कि मोशन में तो क्या हमेशा टाइट होगा? तो ये सब एडवांस वाले इस वर्ड से हेरा फेरी कर सकते हैं। क्या ऑलवेज टाइट मतलब ऑलवेज जीरो होगा, तो ऐसे वर्ड से बचिएगा बच्चों कि ऑलवेज है क्या, तो या अभी जैसे इसमें अगर under root five G L है तो इसका वेलोसिटी क्या हमेशा नॉन जीरो होगा? तो यस, हमेशा नॉन जीरो होगा, क्योंकि वो अल्फा ही नहीं पता है, तो यू का वैल्यू कभी जीरो ही नहीं होगा, तो यू का वैल्यू कभी जीरो ही नहीं होगा, तो फिर इस तरह का बनेगा, लूपिंग द लूप होगा। अच्छा, उस केस थ्री के अंदर ये तो इसके लिए देखे थे। अब कॉस फाई के लिए जरा देखें कि कॉस फाई का क्या हालचाल है। उसमें क्या था, two G L minus U square, उसका जो फॉर्मूला था अपॉन थ्री जी एल, ऐसा। तो यू स्क्वायर का value is two G L minus five G L upon is three G L, तो यहाँ से माइनस थ्री जी एल होगा और थ्री जी एल, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो हाँ, टेंशन एक पॉइंट पर होगा, जब वो हाईएस्ट पॉइंट पर कहीं होगा तो उसके लिए जीरो होगा बच्चों। पार्टिकल को इनको यहाँ पे लाया जा सकता है, ला दिया। तो ये ऐसा है, जब पार्टिकल कहीं यहाँ पर होगा, अपने हाईएस्ट पॉइंट पर होगा, तो वहाँ पर इसमें हम कह सकते हैं कि टेंशन का वैल्यू जीरो होगा। तो इसी चीज़ को आप देखिएगा वहाँ पर कितना खूबसूरती से एलिमिनेट कर देंगे। यहाँ पर क्या हुआ कि हमने प्रूफ करके दिखाया, वहाँ पर अगर मैं, वहाँ पर मतलब कि जो दूसरा मेथड है energy वाला, वहाँ पर पूछते तो मैं आपको एग्जैक्ट नहीं सॉल्यूशन बताता, कहता कि बच्चों यहाँ पर मिनिमम टेंशन होगा तो मान लो मिनिमम वैल्यू ठीक का वैल्यू जीरो। वहाँ भी कहने में ऐसा कुछ गलत नहीं है, लेकिन एक्यूरेट प्रूफ नहीं है, मैथमेटिक्स वहाँ नहीं है, वहाँ पर हमें लेट मा-, ऐसा मानना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी टी इक्वल टू जीरो है, टी का वैल्यू जीरो हो जाएगा, और उसका जब उस समय का वेलोसिटी अगर, अ, फाइंड किया जाए कि ठीक है बताइए कि उस समय का वेलोसिटी क्या रहा होगा उस समय, अगर जीरो तो नहीं है, क्योंकि अभी इसमें हमने देखा ना कि कॉस अल्फा का वैल्यू डिफाइन ही नहीं हो रहा है, होगा ही नहीं, तो कभी वेलोसिटी जीरो ही नहीं होगा। तो हाईएस्ट पॉइंट पे बताइए कि उस समय का वेलोसिटी क्या होगा, तो कहिए ठीक है अभी बता देते हैं। तो जो ये आया था कॉस अल्फा का वैल्यू, उसमें v को जीरो बोलकर ही लाए गए थे ना, ये वाला आपको याद होगा, इसको कैसे लाया गया था, ये एक्चुअल में v का वैल्यू कितना आया था, under root of, under root of M G minus, एक बार उसको देखना पड़ेगा, M G minus M G L, two M G L one minus cos theta, ऐसा कुछ था, क्योंकि उल्टा पुल्टा हो गया। हाँ यही था ना equation, U square minus two G L one minus cos theta, यहाँ से आया था, यही फॉर्मूला था। तो उसमें v का value U square minus under root of two G L one minus cos theta ऐसा था। तो उस समय अब हमें, आ, क्योंकि फाई ये वाला वैल्यू ही दे पाएगा, उस समय थीटा वैसे भी अब देखिए तो कितना हो रहा है, पाई 180 डिग्री, तो ये वन प्लस वन कितने हो जाएंगे, कॉस थीटा का वैल्यू अगर पाई होगा तो कॉस पाई का वैल्यू माइनस वन, तो वन प्लस वन टू, और टू यहाँ से कितना हो जाएगा फोर जी एल, और यू का वैल्यू कितना था under root five G L इस पॉइंट पर, under root five G L ये ऐसा है, यहाँ से इसका वैल्यू दे रहे हैं, अच्छा लिखा ही हुआ है तो इसको करने की ज़रूरत क्या है, यहाँ से जो वेलोसिटी है केस थ्री इसीलिए बनाया गया है ना, U equal to under root five G L. तो जब यहाँ पर यू का वैल्यू फाइव जी एल रखेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव जी एल हो जाएगा, और यहाँ से कितना हो जाएगा फोर जी एल। तो v का वैल्यू एट हाईएस्ट पॉइंट पर, जो टॉप मोस्ट पॉइंट जहाँ पर टेंशन जीरो हो रहा है, तो यहाँ पर v का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, ये दिख रहा है ना ऊपर, हाँ दिख तो रहा है, किसका वैल्यू अंडर रूट उस समय जी एल होगा, या अगर रेडियस होगा तो आर जी या जी आर ऐसा कुछ भी बोल सकते हैं, हैं। तो हाईएस्ट पॉइंट पर इस केस में जब under root five G L velocity से इसको टक कर रहे हैं तो हाईएस्ट पॉइंट पर उसका स्पीड कितना होगा, अंडर रूट जी एल, ठीक है, ठीक। तो ये तो हमारा इसका आज का बातचीत था ऑन द वर्टिकल के लिए। तो वर्टिकल वाले में अभी इतने पे खत्म नहीं हुआ है, ये केवल स्ट्रिंग के लिए था। अगर कोई स्फेयर अगर होता है तो उसमें बोलता है कहाँ पर, आ, उनका मतलब गिर जाएगा या कहाँ पर उनका कांटेक्ट हो जाएगा, तो सब बातें बताऊंगा। तो ये बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आया क्या, कि अगर इसमें से स्पीड अगर इनका अलग-अलग होगा तो उसमें तब उसमें तब उसमें उसका वेलोसिटी क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पर होगा। तो इसका उसका मतलब कि टेंशन कहाँ पर जीरो होगा, वेलोसिटी कहाँ पर जीरो होगा, तो वेलोसिटी जीरो होगा तो किस पॉइंट पर होगा, टेंशन जीरो होगा तो किस पॉइंट पर होगा। अब देखिए, अब मैं आपको energy वाले मेथड से बताता हूँ। अगर इसको अगर लिखना है तो लिख लीजिए, काफ़ी आपको हेल्प करके जाएगा और कुछ ना कुछ आपको Advance में वो कैश करा कर नंबर देगा। तो इस बात को अच्छे से लिख लीजिए बच्चों। हट जाऊँ, चलिए हट जाता हूँ, अब कर लीजिए। तो आप उतने मतलब इतना समय मतलब जैसे 10 सेकंड के लिए हटता हूँ या 5 सेकंड के लिए, तो आप वेट मत करो किसी टाइम पे लिख रहा हूँ, सर आ गए तो चलो अब बंद करो लिखना। इसलिए कि आप जब उसको पॉज करें तो जब पॉज करें तब भी आपको स्क्रीन में साफ-साफ दिखाई देते रहे, इसलिए हट जाता हूँ। चलिए ठीक है, अब आप इसमें नोट डाउन करना होगा, आपने कर लिया होगा। अब आइए इसी चीज़ को आपको मैं जितने भी under root two G L या under root four G L और under root five G L speed कितना यहाँ से दें कि वहाँ पर ऐसा होगा। मैं इसी चीज़ को ऐसे भी तो पूछ सकता था आपसे आसान भाषा में कि वर्टिकल सर्कल अगर लेते हैं यहाँ से ऐसा और इनका कुछ ऐसा हो और स्ट्रिंग यहाँ पर हो, तो अलग-अलग केसेस बना लेता हूँ कि केस वन ये कहाँ तक रेज करे कि यहाँ तक ही जाए जस्ट, ठीक है, कि यहाँ पर इसमें मिनिमम वेलोसिटी कितना दें यू कि यहाँ तक रेज करे। तो हम अपना Work energy मतलब energy डॉट का मतलब कि ऐसा पर टक किया गया इसको, बॉल को टक से मारा कि ऊपर तक यहाँ से रेज करे, तो यहाँ पर पाई बाई टू एंगल बन रहा है। तो यहाँ पर के सिंस हमने बोल रखा है कि हम कितना वेलोसिटी दें कि पाई बाई टू तक जाए। मैं बार बार रिवर्स के बारे में क्या कह रहा था, इसीलिए बोल रहा था कि वहां पर हमें ये नहीं पता था कि पाई बाई टू तक जाए, वहां पर हमने प्रूफ करके दिखाया कि यू का वेलोसिटी अगर इतना होगा तो वहां पर होगा। तो कि ये कैसे पता चल रहा था, तो कॉस अल्फा का जो वैल्यू लिखा था ना यू स्क्वायर या two G L minus U square upon this, तो वैल्यू कब जीरो हो रहा था, या कॉस अल्फा का वैल्यू जीरो होगा तब अल्फा का वैल्यू पाई बाई टू होता, तब उस केस में हमने लिया था अपने मन से U square equal to two G L and U equal to under root two G L. तो यहाँ से भी वही आएगा बच्चों। अब देखिए कि इसका मास एम है, तो अगर हम इसका कंजर्वेशन ऑफ kinetic energy रखें या समझें तो इसको रेफरेंस पॉइंट यहाँ पर मान लेते हैं, potential energy will be शून्य क्योंकि हाइट यहाँ से हो रहा होगा, और रेज कितना करेगा बच्चों यहाँ से यहाँ तक इज आर, जो उसका रेडियस अगर होगा तो आर। अच्छा, आपको एल के टर्म में सिखाया हूँ तो सर कहेंगे कि आप लोग बताएंगे कि ये एल से आर कब हो गया। मान लीजिए कि स्ट्रिंग का लेंथ आपका एल था और यहाँ से जब जाएगा तो इतना वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा बच्चों, एल ही तो होगा। और Work energy theorem को अप्लाई करें तो यहाँ का हमें ये वेलोसिटी पता करना है, यू का वैल्यू यू क्या होगा, तो kinetic energy उसके पास हाफ एम वी स्क्वायर होगा, potential energy शून्य है। फाइनली अगर जाकर जस्ट वहां पर रेज करे, पाई बाई टू पर जस्ट रेज करे, तो उस समय उसका kinetic energy क्या हो जाएगा, शून्य।
और प्लस इसका value M G L potential energy. तो जब आप इसको देखेंगे तो एम से एम हाई बाई करके वो जा रहा होगा और यू स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, under root two G L, मतलब U equal to two G L, तो under root two G L ऐसा होगा। तो देखो एग्जैक्टली वही आ रहा है ना कि हमने यू का value under root two G L लिया था तो उसका पाई बाई टू लिया था। मैं बार बार इसी को रिवर्स रिवर्स बोल रहा था। अब यहाँ पर यू का कितना होगा तो ये हो जाएगा। तो ये आपको आसान लगे, लगा होगा च्यूइंग करने में क्योंकि हाँ ये तो ठीक कह रहे हो कि अगर work energy theorem लगाया फटाफट यू का value under root two G L दे दिया। तब फिर कि वो क्या बताया, वो एडवांस लेवल के लिए बताया कि उसमें क्या होगा कि बहुत सारी चीज़ें टेंशन क्या जी कहाँ पर जीरो हो रहा है, वेलोसिटी जीरो कहाँ पर हो रहा है, ऑल दो ये भी देगा, लेकिन इसके साथ आपको एक ये प्रॉब्लम है कि work energy theorem देखो आप वो बेसिकली क्या था कि डेरिवेशन टाइप का मान लीजिए या कुछ ऐसा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ को कैसे हम समझेंगे उसके लिए था। वहाँ पर भी work energy theorem लगा था, वहाँ स्टार्टिंग में ही लगा दिया था। मैंने आपको बोला था ना कि मैं work energy theorem लगा रहा हूँ तो उसके चलते वेलोसिटी मतलब थर्ड इक्वेशन की तरफ आ गया, मतलब कि जो थर्ड इक्वेशन लिखकर दिखाया था ना कि वहाँ से कट कट कर रहे हैं तो v का वैल्यू u के टर्म में कैसे आ रहा है, या work energy से चाहिए, तो ये work energy से था और वो वाला वेलोसिटी के टर्म में बता रहे थे, इसलिए ऐसा लग सकता है। तो अब फ्लेवर है, अलग अलग टेस्ट आप इसको कर देख सकते हैं कि इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इसको ऐसे भी देख सकते हैं। तो ऐसे वैसे देख रहे थे तो <laughs> वही आपको दो तीन मेथड आपको बताया जा रहा था। तो खैर ये वाला बहुत सिंपल आपको लगा होगा कि हाँ सर ये तो बढ़िया है, यही चाहिए था। तो ठीक है, जो बच्चे को वहाँ पर हाथ तंग है तो वहाँ पर देख लीजिए, लेकिन मेरा एडवाइस है फिर से जाकर इसको देखना, तो आपको वो आप मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा था, अगर हो सकता है कि पहले बार में आपको समझ में ना आया हो, जनरली बच्चों को नहीं आया तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, जो आप समझ गए तो अच्छी बात है, जिनको समझ में नहीं आया होगा कि वो क्या है, अब जाके इस मतलब ये उस वाले को देखने के बाद फिर जाकर उसको रिविजिट करें तो उसको फटाफट समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद केस टू देख लीजिए कि केस टू में ही होगा कि, कि यहाँ पर वेलोसिटी कितना दिया जाए यू, कि जस्ट यहाँ पर आए, जस्ट यहाँ पर पहुँचे, तो पहुँचे का मतलब कि इसका फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर जीरो है, तो एजम्पशन हम पहले से कर रहे हैं हाईएस्ट पॉइंट पर आ जाए। तो work energy theorem देखिए one by two M U square, और आप यहाँ से रेफरेंस लाइन हमेशा की तरह जो मानते हैं तो इसको मान लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है मैं ऐसा इसको ले रहा हूँ। अब आप सोचो ना कि यहीं पर ग्राउंड है तो उसका अब ग्राउंड से कितना दूरी पर है वो तो दिया नहीं है, तो कुछ तो दिमाग लगाना होगा ना कि ठीक है कि कितने भी दूरी पर हो नीचे से, कितने भी हाइट पर हो, हम potential energy यहीं जीरो ले रहे हैं, तो आपका कैलकुलेशन आप डिपेंडेंट नहीं रहोगे रहेंगे, ऐसा एजम्पशन से आप काम कर सकते हैं। तो one by two M U square, और यहाँ से नहीं तो फिर हाइट वगैरह कुछ मानना पड़ेगा। तो बेसिकली करने का फ़ायदा क्या है, डबल ओ होगा तो उसमें दो बार वो कट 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 हो जाएगा। तो one by two M U square हो गया और यहाँ से potential energy आपका शून्य, और वहाँ पर मैक्सिमम जा रहा है तो kinetic energy वहाँ पर शून्य, और potential energy कितना हो जाएगा, अगर इसका लेंथ एल है, एल है तो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना कर रहा होगा, टू एल डायमीटर के अबाउट। तो यहाँ से कितना हो जाएगा बच्चों, एम जी टू एल, तो एम से एम अपने घर गया, तो U square over two equal to कितना हो गया, टू जी एल। तो यू स्क्वायर का वैल्यू कितना आ गया, फोर जी एल, तो यू का वैल्यू कितना आ गया, under root four G L, ऐसा, ठीक है। तो यू का value under root four G L होगा तो वहाँ पर पहुँच जाएगा, ठीक। अब आइए केस थ्री के लिए, जिसके बारे में चर्चा करने रहे थे या उसके लिए समझने की कोशिश कर रहे थे। तो पहले तो इसको नोट डाउन कर लो, तो कह कि ये भी सर आसानी से आ गया, वहाँ पर अंडर रूट फोर, तो उसमें बार बार वही बोल रहा हूँ कि हमने अब अलग से बोला कि अगर u equal to under root four G L दे रहे हैं तो यहाँ पर उस यू को लेकर आया और यहाँ पर देखा था। अच्छा, इसमें अगर आप पटकते फिर के बताओ यहाँ पर कहाँ पर टेंशन जीरो होगा, तो मतलब इससे नहीं आपको फिर प्लस वही कि डायनेमिक्स टेंशन के लिए भी इसके लेकर आना पड़ता, मतलब कि यहाँ से क्या होगा कि एम जी का वैल्यू जीरो और उस समय वर्टिकल से एंगल थीटा बना रहा है, तो ये थीटा बना रहा है, तो यहाँ से कितना हो जाएगा एम जी कॉस थीटा इसके तरफ, और टेंशन का भी इधर ही होगा। तो इक्वेशन जब लिखेंगे तो T plus M G cos theta plus M V square by L, ऐसा। तो फिर वहाँ पर वी का वैल्यू क्या होगा, तो उस पॉइंट पर फिर से energy कंजर्वेशन लगाओ। तो इसीलिए मतलब कि अगर लिखना ही है तो आप यहाँ से भी लिख सकते थे one by two M U square, initially कितना था, final one by two M V square और प्लस एम जी एल, और यहाँ से तो एल हाइट है तो ये वाला हाइट कितना हो जाएगा, थीटा है तो एल कॉस थीटा, तो वन प्लस कॉस थीटा। तो इतना लगाने के बाद इन दो इक्वेशन, इसको और इसको, और साथ में इसका ज्ञान, तो उसमें फिर आपको निकल कर आता कि टेंशन का वैल्यू अगर चलो जीरो होगा तो उस समय थीटा का वैल्यू क्या होगा, तो इन दोनों को मिक्सअप करके आएगा। तो बेसिकली हम लोग यही करने वाले हैं, आगे भी यही करने वाले हैं, तो उसमें चिंता की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो पहले आप बेसिक समझ लीजिए, बेसिक अपने आप को इतना मजबूत बना लीजिए कि क्वेश्चन कैसा भी रेज हो, यू विल क्या कर सकते हैं, थ्रेस देम, तो उसको आप मसल सकते हैं, ठीक है। इसको लिख लीजिए बच्चों। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में नहीं, इसके थर्ड पार्ट में चलते हैं कि उसमें अगर कहे कि लूपिंग द लूप हो, लूपिंग द लूप हो मतलब कि जैसे इस सर्कल ऐसा था और कोई स्ट्रिंग यहाँ पर फिक्स है और वो वर्टिकल सर्कल जैसा कुछ है बना रहा है, तो आप यहाँ पर कितना मिनिमम वेलोसिटी दें कि वो घूमते रहे, लूपिंग द लूप हो।
ऐसा। तो लूपिंग द लूप हो तो यहाँ पर अभी तो कर लिया कि जस्ट यहाँ पर पहुँचा। पिछले वाले केस में क्या था कि इतना वेलोसिटी दीजिए कि जस्ट यहाँ पर आ जाए और फिर वो घूमे। तो यहाँ पर you velocity अगर देंगे तो जस्ट यहाँ पर तो नहीं हो रहा है, वो घूमते रह रहा है। तो इसका मतलब इसमें वेलोसिटी कुछ ना कुछ है। अगर पीछे वाले आप उसमें जाकर देखेंगे तो मैंने अब वहाँ पर निकाला था v का value under root R G. अब देखो कैसे लेकर आता हूँ। energy कंजर्वेशन किया, ठीक है, one by two M U square initial position पर, मतलब इनिशियल या पॉइंट ए कह लीजिए इसको और इसको पॉइंट बी कह लो बच्चों। तो एट ए पर इसका स्पीड तो एक ही है और हमेशा की तरह इसको potential energy को शून्य मान लीजिए, रेफरेंस पॉइंट ए मान लेते हैं। तो एम यू स्क्वायर है, कोई potential energy इसके पास नहीं है अभी। जैसे ही अगर पॉइंट बी पर जाएगा यहाँ पर, तो इसमें एल और एल तो कितना हो गया टू एल। तो इसका potential energy कितना गेन कर लिया बच्चों, M G M G into two L, ये potential energy हो गया। लेकिन वो मोशन में है तो वेलोसिटी जीरो नहीं हुआ है, तो वेलोसिटी अब निकाल लेंगे। अब बताएँगे kinetic energy कुछ है इसके पास, हाफ एम वी स्क्वायर। ये बातें समझ में आया कि एम यू स्क्वायर इनिशियल था, पोटेंशियल उसका मैं कोई नहीं था। जब बी पॉइंट पे पहुँच रहा तो उस समय का energy कितना हो रहा, potential energy is M G two L, और kinetic energy वो मोशन में है तो कितना हो गया हाफ एम वी स्क्वायर। ये इक्वेशन है। अब बात यह है कि हमें यू चाहिए था और वी एक अननोन और आ गया। अब वी के बारे में क्या ख्याल है, मतलब देखो इसको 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 अगर कैंसिल कर दें यहाँ से तो वन बाई टू से दिया था तो नया टू दे दीजिए। तो बेसिकली क्या हुआ, U square is equal to four G L plus V square. पिछले बार में आप इमेजिन करिए कि वी नहीं था तो इसका value direct under root four G L आ गया था ना, लेकिन इस बार तो मोशन में है तो उसका वी वेलोसिटी कैसे निकालें, तो, तो उसके लिए क्या करिए कि इक्वेशन लिखना चालू करिए कि ठीक है दूसरा और क्या हुआ होगा, तो जब अगर आ रहा होगा तो नीचे की तरफ इसका टेंशन टी हुआ होगा और एम जी भी नीचे की तरफ लग रहा होगा, तो इस पर नेट फोर्स क्या लग रहा होगा, टी प्लस एम जी। और नेट फोर्स हमेशा क्या होता है इस तरह के मोशन में, Circular Motion के लिए, सेंट्रीपिटल वाले के लिए, ये कुछ ब्लर हो रहा है क्या, ठीक है, आ, इसके लिए T plus M G equal to यहाँ पर एम, उस समय का वेलोसिटी we था तो वी स्क्वायर बाई एल, तो हमेशा net force T plus M G का M V square by L, तो centripetal force ये हो गया। अब बच्चों देखिए कि जब वो लूपिंग द लूप हो रहा होगा तो इस केस में है टेंशन भी नीचे, एम जी भी नीचे, तो वी का वैल्यू वहाँ पर कितना रहा होगा। आप देखते चलिए यहाँ से कि अगर आप इमेजिन वैसे भी करेंगे कि अगर ऐसा हो रहा होगा तो धीरे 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 वेलोसिटी का अगर आप देखेंगे तो डिक्रीज ही करेगा। क्यों? क्योंकि अगेंस्ट द ग्रेविटी काम कर रहा है, जा तो ऊपर ही रहा है ना, तो वेलोसिटी क्या होगा, नीचे की तरफ उसको रिड्यूस करेगा, तो velocity gradually will decrease and we can't say कि it is the in the velocity will be zero और रेस्ट में अगर होगा, ऐसा भी नहीं कर सकते क्योंकि मोशन में है और लूपिंग द लूप हो रहा है। तो उसमें एक ही चीज हो सकता है कि वी को अगर मिनिमम रखना है तो m तो मिनिमम होने से रहा और g इस सब में तो होगा नहीं, तो मिनिमम होने के लिए टेंशन जीरो होगा। अब मेरे पास ये कहने को है कि टेंशन जीरो क्यों होगा, क्योंकि आपको पीछे वाले में सोचिए, याद करके देखिए कि जब वहाँ पर under root four G L लिए थे तो यहाँ पर कुछ 131 डिग्री पे ही इसका वैल्यू क्या हो गया था, टेंशन का जीरो हो गया था ना। अब आपको समझ में आया कि अब मैं टेंशन को मिनिमम अगर बोल रहा हूं और मिनिमम होने में टेंशन जीरो हो रहा है तो एजम्पशन है और उसका प्रूफ ये था, तो इसलिए उसको हम लेकर आए थे। अब आपको क्लैरिटी आया होगा या आपको सेटिस्फैक्शन मिला होगा कि चलो कुछ उसके लिए तो कर रहे थे, या टेंशन जीरो अगर यहाँ पर है तो अगर यहाँ से मैं, अगर आप पूछते इस लेवल पर तो मेरे पास आंसर बस यही बोलते कि बच्चों मिनिमम होगा इसलिए टेंशन होगा, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोल सकता था या इसका आंसर नहीं दे पाता था। अब बोलते कि अच्छा नहीं कि ऐसा होगा ऐसा होगा, तो फिर आपको पीछे लेकर जाना पड़ता है, इसलिए मैंने वहीं से स्टार्ट किया कि मुझे पता था कि आगे ना आगे चलकर ये ऐसा हमें मिलेगा और इसमें आकर मैं, मुझे अगर आप कोई क्वेश्चन रेज करता है तो मुझे इसका आंसर देना ही पड़ेगा। तो अब क्यों अब आंसर देने के लिए तो फिर वो ले जाता तो फिर आप उलझ जाते, तो इसीलिए स्टार्टिंग वहीं से किया कि टेंशन इसका मिनिमम जीरो होगा तो क्यों होगा, तो इसलिए उस, उस तरह का कि वी का वैल्यू या अल्फा का वैल्यू या फाई वैल्यू जो लिया था, कॉस फाई का वैल्यू जो आ रहा था उसके जीरो होगा। तो अब देखिए टी का वैल्यू जीरो हुआ तो फिर एम जी इक्वल टू कितना हो गया, M V square by L, और एम से एम कैंसिल हो गया तो वी का वैल्यू कितना हो गया, अंडर रूट एल जी ऐसा। तो वी का value under root L G है, तो यहाँ से इसका वैल्यू अगर रखेंगे तो कितना हो जाएगा, वी स्क्वायर के जगह पे फोर जी एल, और यहाँ से आपका आ गया जी एल, क्योंकि वी स्क्वायर के लिए तो यू स्क्वायर का वैल्यू था तो यू का वैल्यू कितना आ गया, under root five G L, तो आ गया ना बच्चों। तो वहाँ पर हमने लूपिंग द लूप में देखा था कि कभी उसमें एंगल ही नहीं वो आ रहा था, तो हमेशा अगर यू अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को under root five G L से अगर टक करेंगे तो गोल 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 घूमते रहेगा, अगर बशर्ते यहाँ पर एयर रेजिस्टेंस नहीं हो। नहीं तो आप देख ही थे अभी जो स्ट्रिंग मैं घुमा घुमा के दिखा रहा था तो उसमें एक centripetal force सेंटर की तरफ लगा रहे थे तो घूम रहा था, फिर उसके बाद लगाना बंद कर दिया तो वहाँ पर स्लैक कर गया। तो इस तरह का कुछ बातें उसमें हुआ, हुआ था, तो ये आपको समझ में आया होगा। अच्छा, उसमें भी फिर आप देखेंगे एक चीज़ कि एक चीज़ और बताना था कि जो 131 डिग्री पर ऐसा हो रहा था कि जब टेंशन जीरो हो रहा था तो मान लीजिए कि अगर four G L under root four G L नहीं हो, उससे थोड़ा कम हो, तो हो सकता है कि वो वेलोसिटी जो वहाँ पर जाकर जीरो हुआ यहाँ पर ही कहीं जीरो हो जाता। जैसे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि ये जो लूपिंग द लूप जैसा कुछ ना हो, या अब तो आपको समझ में आ गया होगा, चलो पहले लिख लो फिर उसके बाद मैं इसकी कहानी और बताता हूँ।
लिख लिए बच्चों, ठीक है। मैं क्या कह रहा था कि सपोज कि इस तरह का है और यहाँ पर सेंटर है ऐसा, और यहाँ पर v वेलोसिटी, u जो वेलोसिटी दे रहे थे, तो अब आप क्या करिए कि यहाँ पर आ, जब यहाँ पर देखा था कि u का वैल्यू अगर अंडर रूट टू जी एल दे रहे थे और यहाँ पर फोर जी एल दे रहे थे यहाँ पर पहुँचने के लिए, ये तो आपको याद होगा केस वन केस टू। तो u का value somewhere here under root four G L, sorry two G L और under root four G L के बीच में हो। तो जब इन दोनों के बीच में होगा तो अगर under root four G L था तो मैंने आपको दिखाया था कि टेंशन कहीं यहाँ पर आकर शून्य हो जा रहा था, यही हो रहा था ना। अब उससे कम है और वेलोसिटी जाकर यहाँ पर इसका जीरो हो जा रहा था अगर under root four G L है, तो अभी क्या होगा कि पार्टिकल का वेलोसिटी कहीं यहाँ पर एंगल थीटा पे जीरो हो जाएगा, टेंशन तो पहले जीरो था ही था वो। तो उसके बाद का क्या होगा उसका कहानी, उसका कहानी से मतलब यह है कि अगर जब इस तरह का अगर होगा तो उसमें कैसा बनेगा, तो स्लैक करने लगेगा। सिंस वो मोशन में है, circular motion मतलब कि टेंशन इसका स्लैक कर गया तो फ्री फॉल जैसा होगा और फिर वो कुछ प्रोजेक्टाइल ऐसा फॉलो करेगा, तो उसके बाद ऐसा कहीं गिरेगा वो। तो ये उसका अगर पूछा जाता है कि मैक्सिमम हाइट कितना है तो ये इतना है। तो इसके लिए तैयार रहिएगा बच्चों आप ऐसा क्वेश्चन के लिए, ऐसा एस सी वर्मा सर के भी बुक में है तो उनको भी कराऊंगा, वो क्वेश्चन भी कराऊंगा, तो उसमें ही रहेगा। और Advance में भी आप देखेंगे तो कई सारे क्वेश्चन इस पर पूछा गया है, तो वही चीज़ें हैं, मतलब कि जो एफ को बता रहा था कि अंडर रूट इन दोनों के बीच का अगर होगा तो उस समय कितना होगा, तो काफ़ी मक्खन की तरह अब इस कॉन्सेप्ट करने के बाद देखेंगे कि आसानी से निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो इसका था कि vertical circular motion में अगर कोई स्ट्रिंग है तो उसकी कहानी क्या होगा, इस तरह से बनता था। अब देखिए इसका दूसरा पार्ट, अब देखिए इसका दूसरा पार्ट कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है और इस तरह का है, इस तरह का है और सर्कुलर मतलब कि कोई स्फीयर है और कोई ऑब्जेक्ट है इस पर, और उसको कि मतलब कि जस्ट इसको टक किए तो यहाँ से आते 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 कहीं तो गिर जाएगा ना, फॉल डाउन होगा ऐसा, बताइए यही होगा ना, या कहीं कांटेक्ट यहाँ पर भी गिर सकता है, कांटेक्ट यहाँ लूज कर रहा होगा यहाँ पे, तो इसको एंगल थीटा बोल सकते हैं। तो अभी देखिए क्या हो रहा होगा कि अगर energy वाइज अगर आप सोचिए, या ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ भी हो सकता है, तो कहीं भी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसके लिए आप एन एम जी का वैल्यू नीचे की तरफ होगा और नॉर्मल फोर्स ऐसा होगा क्या, बिल्कुल यही होगा, क्योंकि अगर सरफेस पे घूम रहा होगा तो इस पे स्फीयर कितना उसे फोर्स लगा रहा होगा, एन। और इसका अगर ऐसा देखा जाए कि अगर ये थीटा हुआ तो ये भी थीटा हुआ वर्टिकल से, तो एम जी कॉस थीटा। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं क्या कि एन माइनस या M G minus cos theta, because M G minus cos theta क्यों बोला बच्चों, क्योंकि अभी अंदर की तरफ है, तो हमने Circular Motion में ऐसा खूब देखा था ना कि एम जी कॉस थीटा अगर अंदर की तरफ है तो यही ज़्यादा फोर्स होगा। अभी नेट फोर्स क्या होगा, M G cos theta minus N या N minus M G cos theta. Of course M G cos theta minus N, because it is the M G cos theta acting toward the centre, और centripetal force क्या होता है, टुवर्ड द सेंटर। तो हम ऐसे बोल सकते हैं ना कि M G cos theta minus normal force equal to उस समय का अगर इसका स्पीड होगा कुछ V M V square over L ऐसा, और उस समय इसको हम यहाँ पर कुछ स्पीड अगर दिए होंगे यू, तो तभी तो आएगा, यू है तो फिर वो एक्सेलरेट करेगा, वी से होगा। तो एक तो ये बात हुआ कि अगर वो, अगर नॉर्मल फोर्स की जहाँ तक कहानी है तो हम क्या बोल सकते हैं, M G cos theta, M G cos theta, ठीक है, तो एन इक्वल टू, अ, यहाँ से M G cos theta minus M V square by L, तो खैर वो निगेटिव हो जाएगा इसका वैल्यू, अगर एम वी स्क्वायर एल का वैल्यू ज़्यादा होगा एम जी कॉस थीटा, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अभी हम बच्चों इसमें इंटरेस्टेड हैं कि सपोज कि अगर कॉन्टैक्ट छूटा होगा, तो कॉन्टैक्ट छूटा होगा तो उस समय का एंगल क्या होगा, तो यहाँ से बोल सकते हैं ना कि M G cos theta equal to M V square by L, ऐसा एक चीज़। तो अगर कॉस थीटा का वैल्यू अगर देखा जाए तो कितना निकल कर आ जाएगा, एम, अच्छा एम से एम तो अपने घर जा रहे होंगे तो एम को बार बार उनको क्यों डिस्टर्ब किया जाए, आप चले जाइए भाई घर अपने। तो यहाँ से आपका मिलेगा कि V square over G L, ये कॉस थीटा का वैल्यू मिलेगा। लेकिन दिक्कत इसमें क्या है कि कॉस थीटा का value equal to V square by G L ऐसा होगा तो, आ, तो अच्छा उस समय का वेलोसिटी तो आपको पता करना है, ये पता करना है ना कि यू का तो ऐसा गया था, तो अब यू का उसमें वी का वैल्यू क्या मिले, कहाँ से मिलेगा, तो energy कंजर्वेशन से चले। देखिए जब वो थीटा हुआ होगा तो ये वाला वैल्यू जिस, जैसा कि हम जानते हैं एल है, तो ये वैल्यू कितना हो गया होगा एल कॉस थीटा, और यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का कुछ और कलर से मार्क कर लिया जाए कि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है जो नीचे की तरफ आया होगा, तो इसी को आप रेफरेंस लाइन ले लीजिए, इसको potential energy का वैल्यू बोल दीजिए शून्य, है ना। तो ये कितना लोअर डाउन हुआ होगा, मतलब कि यहाँ पर ही कर रहे हैं तो लोअर डाउन कितना हुआ होगा, L minus L cos theta ऐसा, तो उसका वैल्यू वहाँ रख लिया जाए, बिल्कुल रख लिया जाए। अच्छा तो अभी फिर एक और निकल कर आएगा ना कॉस थीटा का वैल्यू, तो ठीक है। तो इसको अगर energy कंजर्वेशन लगाएँ तो one by two M U square, ठीक है, और जो energy का उसका वैल्यू समय था एल एम जी एल और उस समय का एल कॉस थीटा। तो चलो ऐसे भी लिख सकते हो, कोई इससे दिक्कत नहीं है। मान लीजिए कि वो किस हाइट पर था वहाँ से वहाँ तक का L into L minus one cos theta ना, तो इधर ही लिख दो cos theta equal to half M V square, ऐसा लिख सकते हैं क्या? तो इस तरह का मिलेगा कुछ यू का value half M U square plus M G L times of one minus cos theta plus half M V square, ठीक है। तो इसमें M U square plus M G L one minus cos theta equal to half M V square ऐसा मिलेगा। तो बेसिकली इसको अभी पुट नहीं करना चाहिए था क्योंकि कॉस थीटा का वैल्यू अभी भी जब वी का वैल्यू निकालेंगे, ये दिख तो रहा है ना बच्चों। अच्छा एम वी स्क्वायर उधर कोने में छुप गया है, अच्छा कोई बात नहीं, इसको लेकर आ जाओ। अब इसको एल के बजाय हमें आर दे देना चाहिए था क्योंकि अब स्फेयर है तो उसका रेडियस आर होता है ना, स्ट्रिंग था तो उसका लेंथ एल लेते थे। तो एक मतलब सिंप्लिसिटी है कि उसको कैसे क्लब किया जाए। देखो उसको फ्रेशली ही समझा देता हूँ फिर से, जैसे आपको बताया था, बस दो मिनट और लगेगा इसको सारा कुछ ड्रॉ करने में। तो उससे क्या होगा कि आप एक बार फिर से समझ में आपको आ जाएगा कि मान लीजिए कि ऑब्जेक्ट यहाँ से था और you speed दिया और यहाँ पर आते आते इसका कनेक्शन कुछ ख़त्म हुआ होगा और एम जी इसका डाउनवर्ड होता है और इसके चलते इधर एम जी कॉस थीटा इधर होता है और यहाँ से थीटा होगा और नॉर्मल फोर्स ऐसे होगा। तो मैंने आपको जो बताया था वो फटाक से पहले energy कंजर्वेशन कर लो क्योंकि वो मुश्किल कुछ कर रहा था, मुश्किल तो नहीं, बस वो लिखने में थोड़ा था कि यहाँ से क्या था कि रेडियस ले लेते हैं उस बार, यहाँ से यहाँ तक का आर रेडियस है ऐसा, और ये वाला पार्ट आपको R minus one cos theta ऐसा मिलेगा क्योंकि ये वाला वैल्यू कितना आ जाता था आर कॉस थीटा, तो ये पूरा आर था कॉस थीटा है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा R minus R cos theta. तो अगर energy कंजर्वेशन की बात करें और रेड लाइन को ही मान लें potential energy रेफरेंस लाइन हमारा जीरो है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों one by two M U square, एक तो एक, एक तो ये हो गया। वहाँ पर potential energy कितना था क्योंकि हाइट अभी कितना उससे लोअर करेंगे तो M G R into one minus cos theta, ठीक है, वो वही है, बस यहाँ वहाँ पर एल था, यहाँ पर आर ले रहे थे, तो कुछ तो स्फीयर को और स्ट्रिंग में डिस्टिंगाइज करें तो इसीलिए उसको ऐसा ले लिया। तो M G R minus cos theta और वहाँ का वेलोसिटी कितना हो जाएगा half M V square, potential energy, तो रेफरेंस लाइन इसको ले लिया था शून्य यहाँ के लिए, ये देखिए, तो समझ में आ रहा है ना, हम्म, ठीक है। तो यहाँ से ब्लर तो नहीं हो रहा है, नहीं ग्रीन क्यों चल रहा है, वाइट हो रहा है, ठीक है। तो One by two M M से कैंसिल होगा, one by two one by two cancel होगा, तो टू यहाँ पर एक छोड़ते हुए जाएगा। तो v का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, under root of U square plus G R one minus cos theta. ऐसा होगा क्या? बिल्कुल ऐसा ही होगा, v equal to under root U square plus G R cos theta. अच्छा, अभी हम क्या निकालना था कि उस समय का बताइए कि what what angle there would be, means कि जो इसका इक्वेशन अगर लिखते हैं तो आप वहां से देखे थे कि M G cos theta minus normal force equal to M V square over R, ये था ना। तो हमें वो एंगल बताना है कि जब वो कॉन्टैक्ट लीव हुआ होगा, तो एन का वैल्यू जीरो कर लेते हैं, तो M G cos theta equal to M V के जगह पे ऐसा लिख लें कहानी है पूरा, U square plus two G R one minus cos theta upon R, ठीक है, एस आर। तो यहाँ से आप देखेंगे तो M G R cos theta हो जाएगा और two G R cos theta होगा तो three M G R cos theta इधर हो जाएगा, यही सब होगा ना। तो यहाँ से ये देखिए M G R cos theta और यहाँ से टू जी आर तो इधर ही रहेगा, लेकिन two G R cos theta इधर जाकर कितना हो जाएगा, three M G R cos theta, three M G R cos theta ऐसा लिख लिया। और उसके बाद उधर स्पेस बचेगा, यहाँ तक चलो है ठीक है, एम जी आर, और यहाँ से क्या बचा आपका M U square plus two G R plus two M R G, two M R G, ठीक है। तो यहाँ से मास हाई बाय करके ये कैंसिल होके चला गया, तो कॉस थीटा का वैल्यू, जो कॉस थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, वहां से देखिए U square plus two R G upon three R G, U square plus two R G upon three R G, इस तरह का होगा अगर स्पीड अगर दिए होंगे तो। अब इसी का देख लीजिए कि मान लीजिए कि अगर इनिशियल स्पीड अगर जीरो है तो उसका वैल्यू कितना आएगा, कॉस थीटा का वैल्यू सिंपल टू बाई थ्री आ जाएगा, तो cos inverse two by three generally एक रहता है इफ यू का वैल्यू जीरो है, इनिशियली स्टार्ट है, तो जस्ट उसको पुश कर रहे हैं, केवल टक से इसको छोड़ दिया तो अपने आप वो गिर के नीचे की तरफ आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये वर्टिकल सर्कल के बारे में समझ में आया। तो ये तो कहानी था सारा हमारा कि, अ, सर्कल का, कि अगर ऐसा होगा तो क्या है या वर्टिकल सर्कल पे है। तो कॉन्सेप्ट वाइज आज आपको पूरा ये सब बातें समझाया गया कि कॉन्सेप्ट के से कैसे ये निकल कर आया या क्या होगा। अब आ जाइए इन सबों के लिए, अगर आपको लिखना है तो ये लिख लीजिए, ये भी कम, काफ़ी काम का है और एडवांस में आपको ये भी हम कैश करा कर जाएगा कुछ ना कुछ मार्क्स।
ठीक है, इसको लिख लिया। हम्म, देखिए एक कह रहा है कि 40 kg of mass hanging at the end of the rope of length 1 uh, oscillate in the vertical plane with the angular amplitude theta. What is the tension in the rope when it make the angle with the vertical? If the breaking, uh, strength of the rope is 80 kgf, what is the maximum angular amplitude with the which the mass can oscillate without the rope breaking? तो उसमें कह रहा है कि कुछ इस तरह का है और उसमें मैक्सिमम जो टेंशन दे रखा है कि 80 के जी एफ। 80 के जी एफ का मतलब समझ में आया बच्चों? 80 मैक्स बता रहा है, 80 जी है। ये लिखने का तरीका होता है, के जी एफ फोर्स को भी ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो आपको 10 सेकंड देता हूँ, क्वेश्चन पढ़ो एक बार फिर से और ट्राई करिए। ठीक है बच्चों, तो आ जाइए अब इसमें, जैसे आपको लग रहा होगा कि कुछ मिसिंग, हम्म, मुझे भी मिसिंग लग रहा है कि कह रहा है कि oscillate in the vertical plane is going on ना। हाँ, ये क्या कह रहा है कि, अ, what is the tension in the rope when it is the make an angle. ये थीटा है बच्चों, एंगल विद द थीटा, और इसके लिए बोला थीटा नॉट, ये टाइपो एरर है, तो ये आपको मिसिंग लग रहा होगा। तो उस क्वेश्चन का आपको मीनिंग समझाता हूँ थोड़ा अच्छे अंदाज में। इनको हटा देते हैं, या छोड़ो, उसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो बोला है ना, इसका, इस वर्ड का मतलब समझ में आता है, angular amplitude of the theta, इसका थीटा नॉट बेसिकली क्या है कि वो जो ऑसिलेट कर रहा है, या मतलब मैक्सिमम इतना है, थोड़ा और बना लेना चाहिए था। अच्छा, एक तो है ना कुछ हमारे पास एरो वाला भी कुछ था या स्ट्रेट लाइन था इस तरह का, ये मैक्सिमम है। और जब यहाँ पर जब आ रहा होगा, जब थीटा बना रहा है तब ये जो मतलब जैसे क्या होता है, कोई पेंडुलम जैसा कोई चीज़ है ना, तो पेंडुलम में आप देखते हैं ना कि एक एक्सट्रीम ऐसा कहीं जाता है फिर ऐसे जाता है, तो एक्सट्रीम का मतलब जो amplitude is extreme, so that is what it is कह रहा है कि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक था ये थीटा था, और यहाँ से यहाँ तक सॉरी थीटा नॉट था, और ये थीटा एंगल बना रहा था। ऐसा ही कुछ बोला है, बोला है कि 40 K G of mass hanging at the end of the rope of the length L या 1 मीटर है, तो oscillate in the vertical plane with the L ले लीजिए, ये देखेंगे अभी क्या हो रहा होगा। Oscillate in the vertical plane with the angular amplitude theta naught. What is the tension in the rope when making in the angle of the vertical? तो ठीक है, तो if the breaking state is the के, uh, tension का वैल्यू इतना है, तो इसमें तो कुछ खास है नहीं कि जैसे यहाँ पर थीटा बना रहा होगा तो एम जी इसका वैल्यू होगा, यही होगा ना, और टेंशन इस डायरेक्शन में ऐसा होगा, तो अगर ये थीटा है तो यहाँ से हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये भी थीटा होगा, तो इसका ये वाला कंपोनेंट कितना होगा एम जी का, एम जी कॉस थीटा, ये वाला यहाँ पे लिख देता हूँ और इसको एम जी लिख देता हूँ इस पर। दिखाई पड़ रहा है नहीं? अच्छा रुको, नहीं दिखाई पड़ रहा है तो मैं आपके लिए कुछ काम करता हूँ, थोड़ा उनको ऊपर बना देता हूँ। ऐसे था और यहाँ से जब यहाँ से ऐसे आया तो कुछ इस तरह का हुआ, तो टेंशन इधर की तरह है और एम जी नीचे की तरफ है, तो इसका ये वाला कंपोनेंट कितना होगा बच्चों, एम जी कॉस थीटा ऐसा। तो यहाँ से क्या लिख पाएंगे, T minus M G cos theta equal to M V square over L, ऐसा लिख पाएंगे क्या? तो टेंशन का वैल्यू कितना होगा, तो इतना हो गया, लेकिन उसमें हमें और भी काम कर सकते थे क्योंकि v का वैल्यू तो हमें वैसे भी नहीं पता ना, तो v का वैल्यू तो निकालना पड़ेगा, तो कहाँ से आएगा, energy कंजर्वेशन से। अगर energy कंजर्वेशन लगाएंगे तो मान लीजिए कि ये तो ऊपर की तरफ है और थोड़ी देर में जो एक्सट्रीम केस होगा तो बॉब ऐसा दिखाई पड़ेगा, तो ये इसमें रिलीज हो रहा होगा ये वाला, तो इनिशियली इसको छोड़ा हुआ है वहाँ पर, एक्सट्रीम पोजीशन है, मतलब एंगुलर वाला होगा। स्ट्रिंग में आप देखते होंगे ना जहाँ पर वेलोसिटी जाके एक बार रुकता होगा, तो यहाँ पर इसका वेलोसिटी इनिशियली जीरो है और यहाँ पर जब वी वेलोसिटी आ रहा होगा तब के लिए है। तो energy कंजर्वेशन लगाइए तो हाफ एम यू स्क्वायर, ये तो जीरो वाला इस हो गया, तो ये पूरा जीरो हो गया, तो kinetic energy जीरो है। potential energy इस केस में अगर यहाँ से आप देखेंगे तो ये वाला डिस्टेंस, अ, क्या कहते हैं, कॉस थीटा जब बना रहा होगा तो एल कॉस थीटा नॉट होगा यहाँ तक, और जब यहाँ पर आ रहा होगा, जब थीटा बना रहा होगा तो एल कॉस थीटा होगा। तो बेसिकली ये वाला जो डिस्टेंस था L cos theta minus cos theta naught, ऐसा ये बनेगा। तो यहाँ पर जो potential energy इसके पास होगा इस एम जी एल, क्योंकि यही से यहाँ से नीचे आ रहा है और यहाँ से भी आप कहो तो इसको मैं इसका potential energy का रेफरेंस लाइन शून्य ले लेता हूँ, क्योंकि इस हाइट पर कुछ ना कुछ होगा ना, तो हाइट कितना है वहाँ से L minus L into cos theta minus cos theta naught, तो cos theta into cos theta naught ऐसा इक्वल टू Potential energy तो इतना हो गया। उस समय का जब यहाँ पर आ रहा होगा तो स्पीड कितना है, one by two M V square. तो एम से एम कैंसिल हुआ, उधर से टू जी एल गया, तो वी स्क्वायर का वैल्यू हमें मिल गया क्या, जो चाहिए था, यस मिल गया। तो टी इक्वल टू जो टेंशन पूछा गया था हमसे कि एम जी कॉस थीटा उस समय का इतना था, plus M V square by L, तो आपको M V square by L, तो अब वी का वैल्यू उसमें वहाँ से पुट कर दें, तो आ जाइए नेक्स्ट स्लाइड में, वहाँ पर उसका वैल्यू पुट करते हैं, या वी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ से ले लेते हैं इसके लिए कि वहाँ लिखना आसान होगा। तो two G L cos theta minus cos theta naught, ठीक है बच्चों, ये दिखाई पड़ रहा होगा। वी स्क्वायर का जो वैल्यू है two G L cos theta minus cos theta naught, तो इसमें वैल्यू पुट करना है T equal to M G cos theta plus M V square by L, और वी स्क्वायर का वैल्यू वहाँ से कितना था, two G L cos theta minus cos theta naught. तो यहाँ वैल्यू पुट कर लेते हैं, और तो वी स्क्वायर बाई एल को भी वैल्यू यहाँ से हटा लीजिए, तो टू जी कॉस थीटा वहाँ से हो जाएगा, तो यहाँ से कितना आ गया M G cos theta plus two G cos theta minus cos theta naught, तो कितना हो गया। अच्छा मास का भी हेरा फेरी, अच्छा मास तो था ना इसमें एम का वैल्यू ऐसा, क्योंकि वी स्क्वायर बाई एल का वैल्यू रखा था ना, तो यहाँ से कितना हो गया three M G cos theta minus two M G cos theta naught, ऐसा ऐसा मिल गया। तो ये हमारा बच्चों टेंशन था जो पूछा था उसमें, ठीक। अब उसमें क्या पूछा था हमसे कि इस breaking of the length is इतना, तो angular amplitude which is the make the oscillate without the breaking, तो ठीक है उसका लेंथ इतना है, तो कह रहा है कि जब 80 के जी होगा तब उसमें से कितना होगा। तो पहले आप इसको लिख लो, तो यहाँ से मतलब कि कम से कम टेंशन के बारे में तो आ गए, और टेंशन का मैक्सिमम वैल्यू जब इतना होगा तो हमसे कॉस थीटा नॉट का वैल्यू पूछा जा रहा है, तो उसको तो निकालना आसान काम होगा, हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। हम्म। ठीक है, ये लिख लिया होगा, इसके बाद इसको लिख लीजिए।
ठीक है, इसमें हो गया। अब वो पूछ रहा है कि अगले बार उसको स्लाइड में दिखा देता हूँ कि जब वो ऑसिलेट कर रहा होगा कोई भी ऑब्जेक्ट, मान लीजिए कि अगर यहाँ पर इसका मैक्सिमम यहाँ पर है तो ये पोजीशन और ये पोजीशन ऐसे ही वो ऑसिलेट कर रहा होगा ना। आप इमेजिन भी करके देखिए कि जैसे मान लीजिए कि अगर इस साइड इसको अगर छोड़ दे एक ऐसा करके, तो फिर ऐसे ऐसे ऑसिलेट करते रहेगा ये। तो मैं आपसे पूछूं कि इसका मैक्सिमम पोजीशन कहाँ पर है, सॉरी मतलब कि जो स्पीड सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगा, तो यहाँ पे कहीं मीन पोजीशन जो होगा वहीं पर सबसे ज़्यादा उसका वेलोसिटी मैक्सिमम होगा। तो जो ये पोजीशन जब यहाँ पर होगा इसका, तो टी ऊपर की तरफ और एम जी नीचे की तरफ ऐसे लगेगा, क्योंकि थीटा वाला तो यहाँ पर कुछ है नहीं। तो आप यहाँ से देखेंगे तो T minus M G equal to M V square by L, ठीक है। तो T equal to M G plus M V square by L यही होगा। और बाकी कोई भी पोजीशन होगा यहाँ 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 जो थीटा वाला भी था, तो उसमें हर जगह एम जी का कॉस कंपोनेंट होगा, एम जी कॉस थीटा। तो टेंशन को क्या कर देगा, मिनिमम होगा ना, तो सबसे ज़्यादा M V square by L wouldn't be change because it is the net force. इसमें तो कुछ हलचल होगा नहीं, हलचल होने वाला है एम जी में। एम जी का वैल्यू कम या ज़्यादा होगा कब, क्योंकि जिस किस एंगल पर होगा उस पर डिपेंड करेगा, तो कॉस थीटा पे डिपेंड करेगा। और कॉस थीटा का वैल्यू हम हमेशा जानते हैं क्या है होगा, वन तो मतलब जीरो डिग्री हो नहीं सकता और माइनस वन हो नहीं सकता क्योंकि वन एटी डिग्री पर होगा। ये एक्यूट एंगल है तो कुछ ना कुछ इसका वैल्यू होगा और वो फ्रैक्शन में होगा। तो किसी भी नंबर को अगर हम फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करते हैं तो लोअर मतलब कम हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में क्या मेंशन है कि टी मैक्स होना चाहिए, तो टी मैक्स होने के लिए तो मस्ट भी हम कॉस थीटा का वैल्यू क्या रखेंगे, क्योंकि मैक्सिमम हो वन और थीटा का वैल्यू उस समय जीरो डिग्री होगा। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं ना कि ये मीन पोजीशन पर जब होगा तो उस समय टेंशन का वैल्यू मैक्सिमम लगेगा। तो अब आ जाइए कि जो हमसे पूछा था कि कॉस थीटा नॉट का, या मतलब कि जो उस पर एंगुलर एम्पलीट्यूड बताओ या मैक्सिमम एंगल बताइए कि जब यहाँ पर ऐसा टी मैक्सिमम लगे, तो हम आसानी से कर सकते हैं। अब तो यहाँ पर हमने ये डिस्कवर किया कि जो उस समय जो थीटा हो रहा होगा इसका वैल्यू जीरो डिग्री होगा। तो आइए उधर ही पुट कर लेते हैं। ए टी इक्वल टू कितना था, three M G cos theta minus two M G cos theta naught, ऐसा। तो टी का वैल्यू एट्टी के जी एफ था, तो एट्टी जी लिख लें, एम जी बाहर ले लेते हैं इसको, और यहाँ से कितना हो गया थ्री कॉस और थीटा का value zero minus two cos theta naught. तो एम जी का वैल्यू हमारा फोर के जी है, तो ये कितना हो गया इज़ फोर के जी था या फोर्टी के जी था, एक बार चेक करना पड़ेगा। इस फोर्टी के जी था, क्योंकि वही मुझे लगा कि ज़्यादा अमाउंट है, तो अगर अमाउंट ज़्यादा है तो फिर वो कैंसिल होने में गड़बड़ होता, फोर होता मतलब वैल्यू ज़्यादा बढ़ जाता, तो three minus two cos theta naught ऐसा होगा और यहाँ से एट्टी जी होगा, तो ये दोनों कैंसिल होने के बाद टू आ गए, तो two equal to three minus two cos theta naught, two cos theta naught को इधर लेकर आ जाइए इक्वल टू वन, तो कॉस थीटा नॉट का वैल्यू कितना आ जाएगा बच्चों, वन बाई टू, तो थीटा नॉट का वैल्यू कितना आ जाएगा इस पाई बाई थ्री, सिक्सटी डिग्री। तो उसमें पूछा है एंगल पूछा था या कुछ डिस्टेंस पूछा था कि strength of the rope, what is the maximum angular amplitude with which the mass can oscillate without the rope breaking. तो ओके, तो यानी कि वो उसका एम्पलीट्यूड कितना होना चाहिए, pi by three, pi by three से अगर हैंग कराकर अगर हम इस तरह से अगर करेंगे तब वो ब्रेक नहीं करेगा और आसानी से होगा। तो उस समय का एम्पलीट्यूड एंगल कितना होना चाहिए, पाई बाई थ्री, ठीक है। तो इसको नोट डाउन आप कर सकते हैं बच्चों, उसको तो आपने पहले ही नोट डाउन कर लिया था, किसको, जो, जो, अ, पहले टेंशन वाला वैल्यू था, अब टेंशन का वैल्यू जब यहाँ पर जीरो होगा तब उसका वैल्यू लिख लीजिए, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा ये सब तो पहले वाला था, नहीं नहीं ये तो हाँ ये भी आ जाइए, ये भी देखिए कमाल का क्वेश्चन है। कह रहा है कि shows a loop track of radius R, इस आर रेडियस का है। A box starts sliding from the platform a distance h above the top of the loop and goes around the loop without the falling off the track. Find the minimum value of h for the successful looping. तो यहाँ पर कह रहा है कि h का वैल्यू कितना होना चाहिए, यहाँ से अगर छोड़े कि सक्सेसफुल लूपिंग होते रहे, ऐसा ऐसा गोल गोल घूमते रहे। बात समझ में आया बच्चों आप लोग को? तो आपको याद होगा कि लूपिंग द लूप होने के लिए यहाँ पर आपको मिनिमम कितना वेलोसिटी देना पड़ता था, यू का under root five R G, अगर रेडियस आर है तो ऐसा। तो अगर इतना, इतने का आपको ज्ञान है तब तो क्वेश्चन में तो कोई दम ही नहीं है। अगर इतना का ज्ञान नहीं है तो आप जाकर पीछे से जाकर देखिए, जो बच्चे मान लीजिए कहीं बीच से उठा रहे होंगे वीडियो कि इसमें आ गया तो under root five R G कैसे हो गया होगा, तो उनके लिए बच्चों है कि आप जाइए पीछे, तो वहाँ पर वो सब डिस्कस करके बता रखा है। या जो बच्चे शुरू से अभी तक वॉच कर रहे हैं तो उनको तो कोई समझने में दिक्कत ही नहीं होगा, मक्खन की तरह लगेगा। तो यहाँ पर उस समय इसको क्या कह रहा है कि एच हाइट कितना होना चाहिए कि वहाँ से वो घूमने लगे, लूपिंग द लूप होने लगे। तो energy कंजर्वेशन लगाते हैं। अगर इसको यहाँ पर पोटेंशियल, इसको थोड़ा सा साफ कर लिया जाए, इसको। तो यहाँ पर ये समझाने के लिए था आपको कि अगर वो नीचे की तरफ आ रहा है और यहाँ पर ही मान लेते हैं कि हमारा potential energy रेफरेंस लाइन शून्य है, तो वहाँ पर जब अभी कोई वेलोसिटी नहीं है तो काइनेट मतलब energy कंजर्वेशन पॉइंट ए और पॉइंट बी के लिए जाएँ, तो वहाँ पर kinetic energy zero है, potential energy कितना होगा बच्चों, यहाँ से आर आर और वो कितना हो जाएगा, मतलब यहाँ से तो डायमीटर ही हो जाएगा ना, टू आर प्लस एच, तो M G two R plus H हो जाएगा, ये हमारा potential energy हो गया। अब उसके बाद kinetic energy, तो लूपिंग द लूप होने के लिए मिनिमम वेलोसिटी कितना होना चाहिए, under root five R G. तो काइनेट अब आएगा यहाँ से जब स्लाइड करते हुए तो मोशन में होगा, तो उसको कह रहा है कि मिनिमम कितना हो कि ये लूपिंग द लूप हो, एच का वैल्यू, तो हम मानते हैं कि under root five R G हुआ होगा, ठीक है, तभी तो एच का वैल्यू निकलेगा। वन बाई टू एम यहाँ पर under root five R G हो जाएगा, स्मॉल आर है तो स्मॉल आर ले लेते हैं, आर जी, और potential energy तो शून्य। ये बात समझ में आया कि हाइट उसी से इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है ना, तो यहाँ पर वेलोसिटी कितना होना चाहिए, must be under root five R G होना चाहिए इस पॉइंट बी पर, तभी वो लूपिंग द लूप होगा और फिर हम उसको बता पाएंगे। तो ठीक है, इक्वेशन है, तो मास से मास कैंसिल हुआ, टू को इधर भेज दीजिए, तो कितना हो जाएगा वो फाइव आर जी उधर है और इधर से कितना हो जाएगा टू आर जी और फोर आर जी, ये वाला टू इधर आएगा तो two G four R G plus two H, और यहाँ पर फाइव आर जी तो आपका चल ही रहा है, तो एच का टू एच का वैल्यू कितना हो गया बच्चों, आर जी। इसी इक्वेशन को यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, टू एच का वैल्यू हो गया स्मॉल आर जी, तो एच का वैल्यू कितना आ गया आर जी बाई टू। ये जी अभी तक मार्केट से आउट नहीं हुआ क्या? वाह, क्योंकि तब एच जी अभी होता ना, तो एच जी होगा, जी से जी कैंसिल हुआ तो एच का वैल्यू कितना हो गया आर बाई टू। ठीक है, तो ये आर बाई टू जो वैल्यू आपका आया निकल कर, वही उतना हाइट उसको रखना पड़ेगा, तब वो आसानी से होगा। तो देखिए कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है, लूपिंग द लूप होने के लिए under root five R G होता है, तो फटाफट एकदम से हो गया, तो इसीलिए उसको वहाँ डिटेल में यहाँ पर बताया गया था, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें क्या कह रहे हैं कि shows a smooth track, a part of which the circle is radius r, a block of mass m is the pushed against the spring constant k fixed at the left end and it is released. मतलब इसको x distance बोला हुआ है। The initial, uh, compression of the spring so that the block passes the track at the force of mg when it is reached to the point B. Where is the radius of the track? Uh, where the radius of the track is horizontal.
The find initial compression. अच्छा वही पूछा है कि कितने से इसको कंप्रेस किया गया, तो मान लेते हैं एक्स से कंप्रेस किया होगा, तो जब इसको कंप्रेस किया होगा तो इसके पास कौन सा energy होगा, kinetic energy होगा। <laughs> गलत, काइनेट जब होगा तो kinetic energy तो शून्य होगा, potential energy होगा ना बच्चों, और कितना होगा स्टोर, हाफ के एक्स स्क्वायर। और when moment जब इसको छोड़ेंगे तो potential energy रिलीज होगा और ऐसे भागेगा, यही होगा। तो हमसे कहा जा रहा है कि उस समय का जब वो नॉर्मल फोर्स जो एग्जर्ट कर रहा होगा एम जी है, जब हॉरिजॉन्टल यहाँ पर ब्लॉक ऐसे आया होगा ना, तो ऑब्वियस सी बात है कि जब इसे कांटेक्ट में होगा तो नॉर्मल फोर्स इधर होगा और M V square by R ऐसे लग रहा होगा, या उसका आर का वैल्यू हमें गिवन है तो छोड़ देते हैं। तो ठीक है, तो हमसे पूछा जा रहा है कि कंप्रेस कितना करोगे, तो kinetic energy अभी तो शून्य है, ठीक, तो इसका शून्य ले लेते हैं। potential energy कितना होगा, स्प्रिंग का केवल होगा क्योंकि ग्राउंड का तो है नहीं, आ, मतलब कि हाइट के चलते तो होगा नहीं। तो यहाँ से रुको, इसको भी थोड़ा बोल है, बोल ही दिया जाए कि ये ऐसे हो रहा होगा, तो potential energy इसका रेफरेंस लाइन शून्य ले लेते हैं, तो वन बाई टू के एक्स स्क्वायर ऐसा हो जाएगा क्या, और इक्वल टू, ये तो इनिशियली तो ऐसा ही यही energy है, जो स्प्रिंग का energy है ये सब मिल बांट के खा रहे हैं, कौन, पोटेंशियल और जो उसका काइनेटिक, मतलब पोटेंशियल जो हाइट के चलते आ रहा होगा। तो उस पॉइंट पर अगर देखेंगे तो एम जी आर हो जाएगा क्योंकि आर ही हाइट है, या स्मॉल are लिया है तो ठीक है, तो इसको स्मॉल are कर देते हैं, स्मॉल are ले लेते हैं इसको, तो M G R plus half M V square ऐसा। तो अब इस हाफ एम वी स्क्वायर के लिए क्या किया जाए बच्चों, कि वहाँ का वी वेलोसिटी कैसे निकलेगा, तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि हाँ, तो उस समय जो नॉर्मल फोर्स की कहानी क्या बोला है कि कुछ उसके मास के इक्वल है या उसके वेट के इक्वल है, यही बोला है ना कि so the push the against the spring, spring constant K and fixed at the left hand, find at initial compression of the spring so that the block presses the track with the force mg, मतलब नॉर्मल फोर्स को कर रहा है, नॉर्मल फोर्स नहीं पुश कर रहा होगा ना, और एम वी स्क्वायर आपको लग रहा होगा कि बाहर की तरफ है तो बदले में एग्जर्ट किया होगा जितने से पुश किया होगा, तो यहाँ से M G equal to M V square by R, और तो कोई फोर्स है नहीं वहाँ पर, एम जी नीचे होगा तो उसका कोई लेना देना नहीं है, तो लेकिन एन का वैल्यू एम जी दिया है, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं वी स्क्वायर के जगह पे क्या हो जाएगा आर जी, तो, तो हाफ के एक्स स्क्वायर यहाँ पर हो गया, और एम जी आर हो गया प्लस वो एम बाई टू और वी स्क्वायर के जगह पे कितना हो जाएगा आर जी, तो ये आर जी हो गया। ठीक है, तो कितना हो गया बच्चों एम जी आर और हाफ एम जी आर, तो it is three by two M G R equal to one by two K X square. तो ये हाफ आर हाफ अपने घर चले गए, तो एक्स का वैल्यू कितना जाएगा, यहाँ से अगर लिख दूँ एक्स का value is under root of, बताइए थ्री एम जी, ओ आर था ना, ए आर था, एल क्यों हुआ, three M G R by K. ठीक है, तो ये आपका, अ, कितना से कंप्रेस करेंगे हम, इतना से कंप्रेस करेंगे कि वहाँ तक का कहानी जहाँ पर उसको चाहिए था कि अगर एम जी अगर प्रेस करे तो उतना होगा। तो एक्स को कंप्रेस कितने से करना पड़ेगा बच्चों, under root three M G R से। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक है कि particle is suspended at the fixed point by a string of length 5 metre. It is projected from the equilibrium position with such a velocity that the string slacks after the particle has reached the reached at height 8 meter above the lowest point. Find the velocity of the particle just before the string slacken. ठीक है, and find also the also to what height the particle can raise further. तो देखो बच्चों, इसको करने का हमारे पास दो तरीका है। एक तो जो फॉर्मूला उधर डिराइव कराया था कि स्लैकन तो टेंशन कहाँ पर जीरो हो, तो जो आपको बताया था ना वहाँ से कॉस फाई का value equal to two G L minus U square upon three G L. एक तो वो है आपके पास दिमाग में कि टेंशन स्लैकन हुआ होगा तो वो जीरो होगा, तो और उस समय का मतलब कि, अ, वेलोसिटी तो जीरो नहीं है, तो उस समय का हमें वेलोसिटी क्या लेना है वो सब शायद कुछ बताना है। Find the velocity of particle just before the starting the slacken. तो equilibrium position with the, with such a velocity, with a velocity, ठीक है, तो इसमें से कॉस, uh, फाई का value is two G L square. ठीक है, तो, तो एक तो हमारे पास है, तो लेकिन इनिशियल स्पीड अगर हमसे पूछा जाता तब हम देखते हैं और फाई क्या बन रहा होगा। तो आइए पहले कुछ, uh, लूपिंग द लूप और इस तरह का कुछ बातें जो हो रहा होगा तो उन सबों को समझ लें।
ऐसा है तो स्ट्रिंग यहाँ पर है और यहाँ पर बच्चों कुछ स्लैकन हुआ होगा, क्योंकि हमें पता है कि अदर हाफ में ही होगा और ये कुछ थीटा होगा और उसका रेडियस हमें कुछ बोल रखा है कि स्ट्रिंग का लेंथ फाइव मीटर है और ये पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक कहाँ तक आया है, एट मीटर, तो मस्ट बी ऐसा होगा। और ये देखिए ऐसा, तो ये वाला थीटा होगा तो ये कितना हो जाएगा, थ्री मीटर, यही होगा ना। तो ये थ्री मीटर हुआ और ये फाइव मीटर है, तो ये फोर मीटर ऐसे हो गया, ऐसा फोर मीटर यहाँ से ऐसा हो गया, ठीक है। तो एंगल तो हमें पता चल गया कि उस समय का कितना पे वो स्लैकन कर रहा है। तो आप चाहो तो इस क्वेश्चन में हम ये भी निकाल सकते थे कि यहाँ का वेलोसिटी कितना होगा। तो खैर यहाँ से अभी हम अगर देखें, इसको दूसरे पेन से मार्क कर देते हैं कि यहाँ से एम जी इधर नीचे की तरफ लग रहा होगा और इस इधर एम जी कॉस थीटा ऐसा लग रहा होगा और M V square by L बाहर की तरफ लग रहा होगा। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं T plus M G cos theta equal to M V square by L, string है तो टेंशन तो जीरो हो गया है, तो एम से एम कैंसिल हो गया, तो यहाँ से कितना हो गया G L cos theta equal to V, तो अंडर रूट वी। तो यही चाहिए था उस समय का। वो पूछा क्या है कि find the velocity of the particle just before the string. मजा तब आता कि जब यहाँ का पूछता तो भी हम लोग निकाल सकते थे। क्यों? क्योंकि हमें कॉस फाई का वैल्यू तो वहाँ से पता ही चल रहा है किस एंगल पे वो स्लैक कर रहा है फ्रॉम द वर्टिकल से, तो यहाँ पर फाई का वैल्यू अगर हम रखेंगे तो वहाँ से वो मिल जाता। तो खैर जो नहीं पूछा है तो नहीं बताते हैं। तो v का वैल्यू g हमारा दस है और लेंथ उनका कितना है बच्चों, फाइव, और कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा वहाँ से, इज थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव, तो फाइव फाइव कैंसिल हो गया तो अंडर रूट थर्टी हो गया। तो अंडर रूट थर्टी का मतलब आप फाइव पॉइंट फाइव से काम चला सकते हैं क्या? मैं तो इसको इतना ही ले रहा हूँ कि five point five metre per second होगा। आपको अगर एग्जैक्ट अगर देखना है तो अंडर रूट थर्टी का वैल्यू वहाँ से कुछ आपको जितना आएगा ले लीजिएगा। एक तो ये हुआ कि just before the select find also the what the height of the particle can raise further. तो देखो यहाँ से क्या है बच्चों कि जब वो चल रहा होगा तो मैंने आपको बोला था स्लैक करेगा तो उस समय क्या बनेगा, प्रोजेक्टाइल मोशन, यही होगा ना। तो ये थीटा है, नाइन्टी माइनस थीटा है, तो थीटा से उड़ान भरेगा, कुछ ऐसे इसका होगा, आगे तो नहीं जाएगा, लेकिन ऐसे स्लैक करके ऐसे गिर जाएगा नीचे की तरफ। तो आप ऐसा प्रीवियस ईयर में भी जाकर अगर देखेंगे तो ऐसा क्वेश्चन एक वहाँ पर है। तो पूछा है कि वो कितना रेज करेगा, height from the particle can raise further. तो मैक्सिमम हाइट निकाल लीजिए, अगर ग्राउंड से कितना था तो ये पूरा ऐड कर देंगे। तो जो मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला एच मैक्स का अपने प्रोजेक्टाइल मोशन में देखा था ना, क्या था, H equal to H max equal to U square sine square theta over two G. तो यू स्क्वायर का वैल्यू, अच्छा हमारे पास और अच्छा है कि वी स्क्वायर का, उसमें हम उससे बच गए कि 5.5 लेना था या 5.4 लेना था। तो यू स्क्वायर का वैल्यू हम डायरेक्ट 30 ले सकते हैं और साइन 30 का वैल्यू यहाँ से कितना हो जाएगा बच्चों, थीटा इस four by five, इस sixteen by twenty five, G का वैल्यू दो इंटू दस, तो जीरो से जीरो गया, बाकी यहाँ से एट, तो twenty four by twenty five. तो जो एच आया, मतलब कि फर्दर ये एच कितना किया था उसका वैल्यू है, एच का वैल्यू twenty four by twenty five. अगर पूरा मतलब 0.9 कितना आ जाएगा अगर करेंगे तो 240 है तो नाइन जा टू ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन सिक्स जा, तो 9.6 मीटर तक वो रेज करेगा। ग्राउंड से अगर कितना रेज किया तो कहेंगे 8.96, तो दोनों आंसर के लिए हम तैयार हैं। तो टोटल है हाइट कितना हो जाएगा एच टोटल, और खाली प्रोजेक्शन पॉइंट से कितना गया, मतलब जहां से सिलेक्ट किया था फर्दर कितना रेज करेगा, अगर वो पूछा तो 0.96, टोटल हाइट ग्राउंड से पूछेगा तो कितना बताएंगे 8.96। तो ये हमारा आंसर है आज का। तो ये बात समझ में आ गया होगा बच्चों आपको, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं पर एंड करते हैं, लेकिन एंड करने से पहले आपको बता दूं कि इसमें अभी और सारे क्वेश्चन हैं। देखिए मैं आपको ग्लिम्स दिखा देता हूं कि आप नेक्स्ट वीडियो के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सकें कि heavy particle the hanging from the fixed point इतना, मतलब इस तरह का एस सी वर्मा में भी क्वेश्चन है, वो भी कराऊंगा, ये भी कराऊंगा। A ball is attach to the horizontal chord of the length L, तो उस तरह का है। फिर 60 डिग्री, तो ये सब आप आज का क्वेश्चन है कि ट्यूब के अंदर कुछ कलाकारी हो रहा है वो, फिर इस तरह का, ठीक है। तो इसमें तो ये कराऊंगा ही कराऊंगा, और साथ साथ और देखता हूँ कि क्या आपको कर सकते हैं। तो ये तो क्वेश्चन कराऊंगा ही कराऊंगा, फिर आपको इसमें पावर के लिए बताऊंगा जब नेक्स्ट लेक्चर में जब हम लोग मिलेंगे, इन क्वेश्चन के साथ साथ जब होगा तो पावर के लिए जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो आज के लेक्चर में इतना ही। आई होप कि आपको वर्टिकल सर्कल में एक नया फ्लेवर मिला होगा कि हम ऐसे भी सोच सकते हैं, ऐसे भी देख सकते हैं, apart from the work energy theorem. Work energy theorem से बहुत ही आसानी से था। एनालिटिकल ट्रीटमेंट इसलिए दिया गया है उसको कि आपका दिमाग एक्सपेंड हो, आप ऐसे भी सोच सकते हैं। और जो टेंशन वाली बात थी कि कहाँ पर जीरो होगा, तो पहले क्या था कि आप energy वगैरह कुछ लगा के हिट एंड ट्रायल ऐसा कुछ करके आप ला सकते हैं, ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ कि नहीं ला सकते हैं, ला सकते हैं, लेकिन क्लैरिटी थोड़ा कम रहेगा। अब, अब अगर इसको करने के बाद उसको करेंगे तो बहुत ज़्यादा क्लैरिटी होगा। आप देखिएगा कि आपका जो अंडरस्टैंडिंग होगा इस टॉपिक पे पहले से बिल्कुल बदल चुका होगा, ठीक है। तो thanks for your time, next video में फिर मिलेंगे।